एनसीईआरटी में ग्राफ दिखे। एक्चुअली में ग्राफ तो फिजिक्स में आता है, केमिस्ट्री में आता है, बायो में ग्राफ तो बनते नहीं है, लेकिन आपके Photosynthesis चैप्टर में तीन ग्राफ गिवन है और ये सबसे डिफिकल्ट पार्ट बच्चों को लगता है। अगर आप देखो सर ग्राफ कैसे समझ में आएगा, तो इसी ग्राफ को हम लोग सिंपल से भाषा में सीखने की कोशिश करते हैं, ठीक है। देखो सबसे पहले होगा क्या, सबसे पहले Photosynthesis में ये तो चला भाई आपका सनलाइट, सनलाइट, ठीक। सनलाइट में एनर्जी है, सनलाइट में एनर्जी है, इस एनर्जी को पकड़ेगा कौन? इस सनलाइट में जो एनर्जी, इस एनर्जी को पकड़ेगा कौन? तो आंसर इज द पिगमेंट। हम Photosynthesis क्यों नहीं करते? आप सनलाइट के सामने खड़ा हो जाओ, आप Photosynthesis नहीं कर सकते। सर क्यों? क्योंकि आपके अंदर में पिगमेंट नहीं है जिसे आप सनलाइट के एनर्जी को पकड़ सको। प्लांट के अंदर में स्पेशल एक ताकत दी है, हाँ, वो सन के एनर्जी को पकड़ सकते हैं, एब्जॉर्ब कर सकते हैं और उस एनर्जी को वो एटीपी बनाने में, फिर बाद में ग्लूकोज बनाने में यूज करेंगे। तो प्लांट के अंदर में क्या है, पिगमेंट है जिससे वो सन के लाइट को ट्रैप कर सकते हैं। सभी को मालूम है सर पिगमेंट कौन सा है? तो ये पिगमेंट एक्चुअली में, एक्चुअली में ये जो पिगमेंट है वो एनसीईआरटी के अकॉर्डिंग दो तरह के, मेरे अकॉर्डिंग तीन तरह के। सर कौन कौन? तो अगर आपके पास एनसीईआरटी है तो पिगमेंट सबसे जो मेन है, जो बचपन से आप पढ़ते आ रहे हो, जिसका नाम जो ग्रीन कलर का ही, इसलिए ग्रीन कलर का बना रहा हूं, क्लोरोफिल। जो मेन पिगमेंट है उसका नाम क्या है? क्लोरोफिल। ठीक है, सबको मालूम है कि क्लोरोफिल जो होता है वो ग्रीन कलर का होता है और सन के एनर्जी को ट्रैप कर सकता है, ठीक है। लेकिन इसके अलावा एक और पिगमेंट होता है। हाँ, क्लोरोफिल के टाइप बहुत सारे, क्लोरोफिल के बहुत सारे टाइप है। क्लोरोफिल ए होगा, बी होंगे, सी होगा, डी होगा। क्लोरोफिल ई भी होता है, लेकिन आपके एनसीईआरटी में कहीं भी नाम नहीं दे रखा है। आपके एनसीईआरटी में ए मिलेगा, बी मिलेंगे, सी मिलेगा और डी मिलेंगे। बोले सर ए बी सी डी भी नहीं दिया है, है लेकिन वो प्लांट किंगडम में, जब आप प्लांट किंगडम चैप्टर पढ़ेंगे तो वहां क्लोरोफिल के कई सारे टाइप आपको दिखेंगे। जैसे आप पढ़ोगे रेड एल्गी तो उसमें क्लोरोफिल डी मिल जाएगा, आप पढ़ोगे ब्राउन एल्गी वहां क्लोरोफिल सी दिख जाएगा, आप पढ़ेंगे ग्रीन एल्गी वहां क्लोरोफिल बी दिखेगा।
और ए तो सभी जगह है, ए तो सभी जगह मिलेगा, सभी एल्गी में मिलेगा, सभी प्लांट में मिलेंगे, इसलिए यूनिवर्सल Photosynthetic Pigment जो यूनिवर्सली सभी जगह पाया जाएगा वो तो भाई साहब हमारा क्लोरोफिल ए है, वो तो क्लोरोफिल ए है। ठीक है, मैं आऊँगा इस पे डिटेल से करेंगे, टेंशन नहीं लेना। तो ठीक है सर, इसके अलावा कौन सा पिगमेंट होगा? तो इसके अलावा एक पिगमेंट होंगे जिसे मैं अपने भाषा में कहता हूँ कैरोटिनॉइड्स। कैरोटिनॉइड्स बोले ठीक है सर, ये कैरोटिनॉइड्स क्या होता है? आपके एनसीईआरटी में लिखा है कैरोटिनॉइड्स। मैं कैरोटिनॉइड्स को दो पार्ट्स में डिवाइड कर रहा हूँ। मैं कैरोटिनॉइड्स को दो पार्ट्स में डिवाइड कर रहा हूँ। एक का नाम होगा कैरोटीन, जो गाजर में पाया जाता है। गाजर खाया है? बोले हाँ सर खाया तो है। गाजर का कलर कैसा होता है? ऑरेंज कलर का। तो कैरोटीन भी कैसा होगा? ऑरेंज कलर का कैरोटीन। और दूसरा एक पाया जाएगा जिसका नाम होगा ज़ैंथोफिल। ज़ैंथोफिल कभी पतझड़ वाले प्लांट को देखा है? कभी पतझड़ वाले प्लांट को देखा है जिसमें लीफ टूट करके नीचे गिर जाते हैं? पत्तियाँ जो है लीफ, वो प्लांट से टूट करके नीचे गिर जाती है। नीचे गिरे हुए लीफ को देखना, वो पीले रंग का दिखेगा, येलोइश दिखेगा। सर क्यों? क्योंकि जो गिरा हुआ लीफ है उसके अंदर ज़ैंथोफिल होता है, उसके अंदर ज़ैंथोफिल होता है, इसलिए येलोइश कलर होता है। जब लीफ गिरता है ना तो उसके अंदर कैरोटीन, क्लोरोफिल टूट जाते हैं। मेनली कौन बचा रहता है? ज़ैंथोफिल, इसलिए ये येलोइश कलर देगा। ठीक है, कैरोटीन ये ऑरेंज कलर देगा। गाजर के अंदर क्लियर कट आपको दिखता होगा। बोले ठीक है सर। अब इसके अलावा एक और पिगमेंट है जो एनसीईआरटी में गिवन नहीं है, आपके एनसीईआरटी में ये तीसरे पिगमेंट का नाम नहीं दिया है। बोले सर कौन सा पिगमेंट है? बस नाम जान लीजिए, इसका नाम होगा फाइकोबिलिन्स। फाइको का मतलब होता है एल्गी, ये केवल एल्गी में पाया जाएगा, इसलिए मैं इसे डिटेल में नहीं पढ़ाऊँगा क्योंकि हमारे चैप्टर का नाम है Photosynthesis in Higher Plants. जो फोटोसिंथेसिस चैप्टर है ना, के, क्या लिखा है उस टॉपिक को पढ़ो, केवल फोटोसिंथेसिस नहीं दिया है, नाम में लिखा है Photosynthesis in Higher Plants, यानी एल्गी वैल्गी में फोटोसिंथेसिस हमें नहीं पढ़ना है, हमें बड़े प्लांट, हायर प्लांट में पढ़ना है, एंजियोस्पर्म और जिम्नोस्पर्म में मेनली पढ़ना है। एल्गी में क्या होता है मुझे नहीं जानना है, बैक्टीरिया में क्या होता है मुझे नहीं जानना, लेकिन इसलिए मैं इसे डिटेल से नहीं पढ़ाऊँगा। फाइकोबिलिन्स जो होगा वो ब्लू ग्रीन एल्गी में, ब्लू ग्रीन एल्गी में और रेड एल्गी में पाया जाएगा।
रेड एल्गी में पाया जाएगा। ब्लू ग्रीन एल्गी और रेड एल्गी में पाया जाएगा। ध्यान से देखो, ब्लू ग्रीन एल्गी और रेड एल्गी। तो जब आप पढ़िएगा प्लांट किंगडम चैप्टर तो वहाँ ये वर्ड आएगा ना, फाइकोबिलिन्स नाम का सब्सटेंस रेड एल्गी में आपको पढ़ाया जाएगा ना, एलोफाइकोसाइनिन, फाइकोइरिथ्रिन, ये सब वर्ड आएँगे। लेकिन आज का टॉपिक नहीं, आज का टॉपिक हमारा हायर प्लांट है और हायर प्लांट में होगा क्लोरोफिल और हायर प्लांट में पाए जाएँगे कैरोटीनॉइड्स। बोले ठीक है, तो चलो फटाफट हम लोग टॉपिक फिर से डिसाइड करें। हमारा टॉपिक है भाई photosynthetic pigment in higher plant. Higher plant में क्या होगा, ठीक है, ध्यान से सुनिए। हायर प्लांट के अंदर में पाया जाएगा क्लोरोफिल। क्या पाया जाएगा? क्लोरोफिल। सर कौन सा क्लोरोफिल? ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है। सर कौन सा क्लोरोफिल? तो हायर प्लांट के अंदर केवल पाया जाएगा क्लोरोफिल ए, ठीक है, और इसके अलावा पाया जाएगा chlorophyll B. Chlorophyll B. Sir chlorophyll C वो एल्गी में पाया जाएगा। सर क्लोरोफिल डी एल्गी में पाया जाएगा। क्लोरोफिल ई वो भी एल्गी में पाया जाएगा। हमारा टॉपिक है हायर प्लांट में कौन सा पिगमेंट, तो याद रखना है क्लोरोफिल ए होगा और क्लोरोफिल बी होंगे। कोई गड़बड़ नहीं, आसानी से समझिए। क्लोरोफिल ए हर जगह पाया जाएगा, ग्रीन एल्गी हो पाया जाएगा, ब्राउन एल्गी हो पाया जाएगा, रेड एल्गी हो पाया जाएगा, ब्लू ग्रीन एल्गी हो वहाँ भी पाया जाएगा। जहाँ भी photosynthesis के दौरान ऑक्सीजन रिलीज होगा, वापस से सुनो, जो भी ऑर्गेनिज्म photosynthesis के दौरान ऑक्सीजन रिलीज करेगा, ऑक्सीजेनिक photosynthesis करेगा, उसके अंदर क्लोरोफिल ए पाया जाएगा। एकदम सिंपल है। जहाँ भी photosynthesis के दौरान ऑक्सीजन रिलीज होगा, ऑक्सीजेनिक photosynthesis करेगा, वहाँ क्लोरोफिल ए पाया जाएगा। ठीक है, उसे सपोर्ट करने के लिए हायर प्लांट में क्लोरोफिल बी है, रेड एल्गी में क्लोरोफिल डी होगा, ब्राउन एल्गी में क्लोरोफिल सी होगा। ठीक, अब देखिए क्लोरोफिल के बाद आ गया कैरोटीन, कैरोटीनॉइड्स। बोले ठीक है सर, ये क्या करेगा? ये हेल्प करेगा। एनसीईआरटी का वर्ड है, they are the accessory, necessary नहीं है, एसेसरी। ये क्लोरोफिल ए को हेल्प करेगा, क्लोरोफिल बी भी हेल्पर है, वो उसे हेल्प करेगा, एसेसरी। कैरोटीनॉइड्स भी हेल्प करेगा, वो भी एसेसरी।
कैरोटीनॉइड्स कितने तरह के? तो बोलेंगे सर दो तरह का तो आपने बताया था, एक का नाम कैरोटीन जो ऑरेंज कलर का दिखेगा और एक दिखेगा येलो कलर का जिसका नाम होगा ज़ैंथोफिल, ज़ैंथोफिल। ठीक है, अब बारी बारी से, अब बारी बारी से सभी को हम लोग स्टडी करते हैं, एक एक करके सभी को हम लोग पढ़ना स्टार्ट करते हैं। बहुत ही आसान सा टॉपिक है, टेंशन नहीं लेना है। सबसे पहले हम लोग आ जाए क्लोरोफिल ए। चलो सबसे पहले क्वेश्चन पूछा जाएगा क्लोरोफिल ए। सर बहुत आसान है, क्लोरोफिल ए आपने बता दिया है। पहला लाइन याद रखिए, इसका फार्मूला पूछा जाएगा। बोले सर फार्मूला क्या है? फार्मूला है सी फिफ्टी फाइव, ध्यान से सुनना, फार्मूला पूछे जाते हैं C fifty five H seventy two, ठीक है, O five N four M G, ठीक है, ये है आपका क्लोरोफिल ए का फार्मूला। बोले ठीक है सर। सर ये क्लोरोफिल ए जो है वो बना कैसा होता है, शेप कैसा होता है? तो याद रखना है क्लोरोफिल ए का जो शेप होता है वो लिखा है टैडपोल शेप, हालाँकि एनसीईआरटी में नहीं दिया है, नीट के लिए इंपॉर्टेंट है टैडपोल शेप। तो सर ये टैडपोल शेप कैसे बनेगा, चलो देखते हैं टैडपोल शेप कैसे बनेगा। सिंपल भाषा, क्लोरोफिल ए के अंदर में एक पार्ट होगा जिसे का नाम देंगे हेड, इसका नाम क्या देंगे हेड, और एक का नाम देंगे टेल। सिंपल, ये हेड और टेल दो पार्ट से बना है। ठीक है, अभी मैं हेड बना रहा हूं, हेड के अंदर में आपको दिखेगा एक रिंग। आ, मेरे में से मैं सेकंड पेज पे फिगर बनाता हूं, ये देखिए ये एक रिंग है, हेड में एक रिंग है, इस रिंग के अंदर में मिलेगा आपको नाइट्रोजन, एक और रिंग मिलेगा, इसमें भी मिलेगा नाइट्रोजन, ये तीसरा रिंग और ये चौथा ring. They have the four ring, और सभी रिंग में एक एक नाइट्रोजन जुटे हैं, दो, तीन और चार, हर रिंग में एक एक नाइट्रोजन जुटा है। ये रिंग नंबर वन है, ये रिंग नंबर टू है, ये रिंग नंबर थ्री है और ये रिंग नंबर फोर है। सर रिंग का नाम क्या होता है? रिंग का नाम होता है पायरॉल, रिंग का नाम होता है पायरॉल। एक रिंग का क्या नाम है? पायरॉल रिंग है। तो टोटल कितने पायरॉल रिंग है? तो बोले सर चार है, इसलिए जो हेड है उसे कहते हैं टेट्रा। टेट्रा का मतलब चार हो गए, टेट्रा पायरॉल रिंग, क्योंकि चार पायरॉल रिंग से बना है। एक पार्ट क्लियर, बड़ा इंपॉर्टेंट है।
इस रिंग के मिड पे बीचों बीच एक मेटल बैठा है जिसका नाम है मैग्नीशियम। बीचों बीच क्लोरोफिल ए के सेंटर पे एक मेटल है। बोले सर क्या नाम है? मैग्नीशियम। मैग्नीशियम जो है, इधर देखिए ये कोवैलेंट बॉन्ड, इस रिंग से कोवैलेंट बॉन्ड, दो कोवैलेंट बॉन्ड से जुटा है, और इधर से एक कोऑर्डिनेट बॉन्ड है। कोऑर्डिनेट बॉन्ड केमिस्ट्री में आपको ऐसे पढ़ाया जाता है एरो से। तो मैग्नीशियम दो कोवैलेंट बॉन्ड और दो कोऑर्डिनेट बॉन्ड से जुटा है। बीच में कौन है? मैग्नीशियम। यही मैग्नीशियम लाइट को एब्जॉर्ब करेगा और एक्साइट होगा, और एक्साइट होने के बाद यही मैग्नीशियम इलेक्ट्रॉन इजेक्ट करता था। याद कीजिए दो इलेक्ट्रॉन में बार-बार इजेक्ट कराता था, यही मैग्नीशियम से दो इलेक्ट्रॉन इजेक्ट होते थे, और इसी इलेक्ट्रॉन के एनर्जी से एटीपी का फॉर्मेशन, जिसे मैं फॉस्फोराइलेशन नाम दिया था, सेम इलेक्ट्रॉन घुमा निकला और सेम जगह पे वापस आया, साइक्लिक फोटोफॉस्फोराइलेशन। इलेक्ट्रॉन निकला क्लोरोफिल से, वापस नहीं आया, तो इसे कहते थे नॉन साइक्लिक फोटोफॉस्फोराइलेशन। तो सिंपल है, क्लोरोफिल के दो पार्ट, एक हेड पार्ट बन गया, हेड पार्ट बन गया। अब हेड पार्ट में ध्यान से सुनिए, जो सेकेंड रिंग है, सेकेंड रिंग पे यहाँ पर मौजूद है मिथाइल ग्रुप CH3। ये आज का सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सेकेंड रिंग पे क्या है? मिथाइल ग्रुप। और जब आप क्लोरोफिल बी बनाइएगा, जब आप क्लोरोफिल बी का फिगर बनाइएगा, तो बस याद रखिएगा मिथाइल के जगह एल्डिहाइड आ जाएगा, CHO आ जाएगा क्लोरोफिल बी में। बस क्लोरोफिल ए और क्लोरोफिल बी में यही डिफरेंस है। क्लोरोफिल बी में एल्डिहाइड और क्लोरोफिल ए में होगा मिथाइल ग्रुप। ये क्वेश्चन हमेशा नीट के एग्जाम में पूछा जाता है। What is the difference between the chlorophyll A और क्लोरोफिल बी? बोला एकदम सिंपल है सर, सेकेंड रिंग में मिथाइल होगा और क्लोरोफिल बी में सेकेंड रिंग में क्या होगा? एल्डिहाइड होगा। बस सिंपल सा। ये कई बार क्वेश्चन पूछा गया, तुम क्वेश्चन बनाओगे तो ये सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनेगा। बोले ठीक है सर। अब देखिए तो सर आ, फिगर हमने कर लिया, इसका डायमेंशन पूछा जाए। जो हेड पार्ट है, यहाँ देखिए ये हेड पार्ट अभी बनाया मैंने, यहाँ से यहाँ जो डायमेंशन है वो 15 एंगस्ट्रॉम।
हेड पार्ट का डायमेंशन देखिए, ये 15 एंगस्ट्रम है ना, 15 एंगस्ट्रम। जो हेड होता है वो वाटर सॉल्युबल है, ठीक है, वाटर सॉल्युबल यानी वो कैसा नेचर का है, वो पोलर नेचर का है, वो पानी में सॉल्युबलाइज होना पसंद करेगा। लेकिन अभी टेल पार्ट हमने नहीं बनाया, अभी टेल पार्ट बनने वाला है। यहाँ देखो ध्यान से, ये मैंने बना दिया टेल पार्ट, ध्यान से देखो जगह नहीं है तो ये मैंने टेल पार्ट बना दिया। ये टेल पार्ट हेड पार्ट से ऐसे जुटा है, तो ये जो पार्ट है, ये जो पार्ट मैंने बनाया वो टेल पार्ट है, और ऊपर में जो बना है वो हेड पार्ट है। तो क्लोरोफिल ए के दो पार्ट, हेड पार्ट और टेल पार्ट। जो टेल का अगर आपसे डायमेंशन पूछा जाएगा तो आपसे आंसर होगा 20 एंगस्ट्रॉम, 20 एंगस्ट्रॉम। तो मैं रिपीट कर दे रहा हूं, क्लोरोफिल ए का आपको फार्मूला पूछा जाएगा, पहला क्वेश्चन। सेकंड पूछा जाएगा व्हाट इज द डायमेंशन, तो डायमेंशन बड़ा आराम से बताना है। 15 इंटू 15 हेड वाला हो गया और टेल वाला हो गया 20 एंगस्ट्रॉम। नेक्स्ट क्वेश्चन, जो टेल है वो होता है हाइड्रोफोबिक, यानी वो होता है लिपिड सॉल्युबल। हाइड्रोफोबिक, हाइड्रोफोबिक पानी से डरने वाला, नॉन पोलर है, ये लिपिड सॉल्युबल है। बोले सर ये पाया कहां जाता है, ध्यान से देखो, तुम्हें मैंने बताया था क्लोरोप्लास्ट के अंदर होते हैं ये थैलेक्वाइड, याद करो ये होता था थैलेक्वाइड। थैलेक्वाइड के लिपिड पे, मेम्ब्रेन वाले पार्ट पे पाया जाएगा टेल पार्ट। ध्यान से देखो ये टेल पार्ट है, ये टेल पार्ट है, लिपिड सॉल्युबल है ना, थैलेक्वाइड के मेम्ब्रेन में धंसा हुआ है। और जो हेड पार्ट है वो ऊपर में एक्सपोज्ड है, हेड पार्ट ऊपर में एक्सपोज्ड है। अब सनलाइट गिरा तो बताओ सनलाइट कहां गिरेगा, हेड पे या टेल पे? टेल अंदर में धंसा हुआ है लिपिड में, मेम्ब्रेन में, हेड ऊपर एक्सपोज्ड है। इसी हेड पे बैठा है मैग्नीशियम, इसी पे सनलाइट गिरेगा और यहीं से इलेक्ट्रॉन इजेक्ट होगा। यही इलेक्ट्रॉन अब लाइट रिएक्शन में पार्टिसिपेट करेगा। यही इलेक्ट्रॉन अब एक्साइट हो गया, वही जाएगा फोटोफॉस्फोराइलेशन में, साइक्लिक में, नॉन साइक्लिक में। तो मेरे में से यहां तक एकदम क्लैरिटी है। फिर भी मैं फटाफट जो बच्चे लेट से आए हैं उनके लिए मैं रिपीट कर दूं, आपसे जो एग्जाम में पूछा जाएगा।
पहला क्वेश्चन, क्लोरोफिल ए का फार्मूला, चलो बच्चे लोग सभी लोग लिख करके दिखाइए। Go to the message, message box में जाओ और क्लोरोफिल ए का फार्मूला फटाफट लिख करके दिखाइए। मैंने बताया था what is the formula of chlorophyll A. Take time, मैंने बताया, थोड़ा सा क्लू दे देता हूं। कार्बन कितना था? 55, हाइड्रोजन कितने थे? 72, ऑक्सीजन कितना था? 5, नाइट्रोजन कितने थे? 4, और सेंटर पे बैठा था मैग्नीशियम। कोई टेंशन नहीं, ध्यान से देखो, ठीक है। अगर क्वेश्चन में पूछ दिया गया what is the formula of chlorophyll B, what is the formula of chlorophyll B, ये सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनेगा। तो बोला देखो सर हमें जो पता है मैं बता रहा हूं। क्लोरोफिल ए में सेकेंड रिंग पे मिथाइल ग्रुप था और क्लोरोफिल बी में आ जाएगा अल्डिहाइड ग्रुप सी एच ओ। तो सर देखो कार्बन का तो कोई डिफरेंस नहीं दिख रहा है, दोनों में कार्बन है, देख लो दोनों में कार्बन है, कोई इशू नहीं है। सर हाइड्रोजन ना क्लोरोफिल बी में दो घट जाएगी, यहां हाइड्रोजन देखो सर तीन है और यहां हाइड्रोजन एक है, तो कितने हाइड्रोजन का सर दो हाइड्रोजन कम है, तो फार्मूला लिखे सी फिफ्टी फाइव, हाइड्रोजन दो कम हो गए एच सेवेंटी, सर ऑक्सीजन एक एक्स्ट्रा आ गया तो ओ सिक्स, नाइट्रोजन सेम होंगे और ये हो गया मैग्नीशियम, हो गए ये क्लोरोफिल बी का फार्मूला। तो कोई इशू नहीं। पहला क्वेश्चन यही पूछा जाता है, ए का फार्मूला बी का फार्मूला। कभी-कभी जो नहीं पूछा जाना चाहिए ये पूछ देगा कि ये बताइए क्लोरोफिल ए का मॉलिक्यूलर वेट कितना है और क्लोरोफिल बी का कितना है। जैसे केमिस्ट्री में आप कैलकुलेट करते हो ना कि कार्बन 12 होते हैं उसको 55 से मल्टीप्लाई कीजिए, हाइड्रोजन का मालूम है, ऑक्सीजन का मालूम है, तो मुझे एक रफ आइडिया दे दो कि ज्यादा भारी कौन है, ज्यादा मॉलिक्यूलर वेट किसका है, क्लोरोफिल ए का या क्लोरोफिल बी का। क्लू यहां है, यहां सी एच थ्री है और यहां सी एच ओ है। बताओ ज्यादा भारी कौन होगा, मॉलिक्यूलर वेट ज्यादा किसका होगा? ललितेश थोड़ा कंसंट्रेट करो, भारी कौन है, ए है या बी है? एक में सी एच थ्री है और एक में सी एच ओ है, तो देख लो ना, कैलकुलेट कर लो ना, सी एच थ्री कितना होता है, 12 और 3 15 हो गए, और यहाँ एल्डिहाइड है तो 12 और एक ऑक्सीजन भी आ गया 16, उसका मॉलिक्यूलर वेट होता है, तो यहाँ तो 29 हो गए ना, 17 का आई थिंक डिफरेंस हो जाएगा।
हाँ बी का ज़्यादा होगा। ठीक है, थोड़ा रफ आइडिया दे देता हूँ, तो जहाँ तक मुझे लगता है इसका आएगा eight nine eight nine three, शायद ऐसा कैलकुलेट करना, कैलकुलेट आ, करने आता नहीं है, आ, इसका लगभग नाइन ज़ीरो सेवन के आसपास। ठीक है, मैं रफ दे रहा हूँ, मैंने अभी कैलकुलेट नहीं किया है, आगे में ज़रूरत पड़ेगा तब मैं पूछूँगा। बोले ठीक है सर, क्लोरोफिल ए और क्लोरोफिल बी में ठीक है सर, दोनों का कलर कैसा होगा? एनसीईआरटी में साफ साफ लिखा है, जो क्लोरोफिल ए है वो भी ग्रीन कलर का है और जो क्लोरोफिल बी है वो भी ग्रीन कलर का है। सर हमें तो पता है ना क्लोरोफिल तो ग्रीन कलर का होता है, एकदम करेक्ट, इसलिए प्लांट ग्रीन कलर का दिखता है, कोई इशू नहीं। लेकिन एनसीईआरटी वापस से पढ़ो, एनसीईआरटी लिखता है कि ये ब्लूइश ग्रीन है, एनसीईआरटी कहता है ये ब्लूइश ग्रीन है और ये येलो ग्रीन है। अगर आप एक टेक्निक है paper chromatography, paper chromatography NCERT एक वर्ड यूज करता है, अगर पेज नंबर I think 212 पे दे रखा होगा, पेपर क्रोमैटोग्राफी, हाँ उसमें क्या करते हैं, उसमें एक लीफ ले लेते हैं, ये प्रैक्टिकल कराया जाता है, तुम्हारा लॉकडाउन नहीं रहता तो शायद स्कूल में कराया जाता, ठीक है, कराया जाता है क्लास ट्वेल्थ में, ग्रेजुएशन में। एक लीफ ले लो, लीव्स को मोटार और पेस्टल उसमें कूट दो, घर में मिक्सी है ना, मिक्सी में डाल दो, चला दो, अंदर में क्या हो जाएँगे, जो लीफ के सेल टूट जाएँगे और टूटने के बाद सेल तो मर गया, डिग्रेड हो गया, उसके सारे पिगमेंट बाहर आ जाएँगे। टेक द लीफ, उसे क्रश कर दो, चूर दो, सिंपल भाषा में, सेल मर जाएगा और उसके पिगमेंट बाहर आ जाएंगे। इस पिगमेंट के जो सॉल्यूशन है, इस पिगमेंट के जो सॉल्यूशन है, द सॉल्यूशन ऑफ पिगमेंट ना, उसे एक पेपर पे रन करना है, उसे एक पेपर पे रन करना है। इसलिए इस टेक्निक का नाम है पेपर क्रोमैटोग्राफी। इस टेक्निक का नाम होगा पेपर क्रोमैटोग्राफी। और जब पेपर पे आप देखोगे, अभी मैं एक्सपेरिमेंट करके बताऊँगा, तो इस पेपर पे आपको चार कलर मिलेंगे। इस पेपर पे आपको क्लियर कट चार कलर मिलेंगे, यानी इस पिगमेंट में चार तरह के रियल में पिगमेंट थे, चार टाइप्स के पिगमेंट थे। सबसे पहले आपको मिलेगा, एक मिलेगा आपको येलोइश ग्रीन, एक मिलेगा येलोइश ग्रीन यानी क्लोरोफिल बी, एक मिलेगा आपको ब्लूइश ग्रीन यानी क्लोरोफिल ए, एक मिलेगा आपको ऑरेंज कलर का जिसका नाम होगा, जिसका नाम होगा आपको कैरोटीन, और एक आपको मिलेगा येलोइश कलर का पार्ट जिसका नाम होगा आपका ज़ैंथोफिल। एनसीईआरटी इसी का रेफरेंस लेगा कि जो तुम्हें लिखता है कि पिगमेंट ग्रीन कलर के, ऐसा नहीं। पिगमेंट को आप तोड़िए और तोड़ने के बाद एक्सट्रैक्ट कीजिए, अलग-अलग कीजिए पेपर क्रोमैटोग्राफी के थ्रू। इसी को कहते हैं क्रोमैटोग्राम, जो बना क्रोमैटोग्राम, टेक्निक का नाम क्रोमैटोग्राफी। चारों कलर आपको डिस्टिंक्ट दिखेंगे, आप आसानी से कलर को पहचान सकते हो। तो आपके दिमाग में चल सकता है सर यहाँ तो ऑरेंज कलर का भी लाइट है, ऑरेंज कलर भी है, येलो कलर भी है, तो प्लांट हरा क्यों दिखता है? सर आपने बोला कैरोटीन ऑरेंज, ज़ैंथोफिल येलो, तो प्लांट हरा क्यों दिखता है? उसका सिंपल रीजन है, उसका सिंपल रीजन है, प्लांट के अंदर में क्लोरोफिल का अमाउंट ज्यादा है, क्लोरोफिल का अमाउंट लीफ में ज्यादा है, इसलिए प्लांट ऑरेंज को और येलो को छुपा देता है, ओवरऑल वो ग्रीन कलर ज्यादा दिखता है। एकदम सिंपल है। लेकिन यही लीफ जब मैच्योर होने के बाद गिरता है हाँ, तो वो क्लोरोफिल खत्म कर जाता है, क्लोरोफिल टूट जाते हैं, तो वो येलोइश कलर दिखने लगता है क्योंकि ज़ैंथोफिल ज्यादा है। गाजर के अंदर में कैरोटीन ज्यादा है, इसलिए वो ऑरेंज कलर का दिखता है। तो सिंपल सा रीजन है, डोमिनेंसी जो ज्यादा अमाउंट में होगा वो उतना ज्यादा कलर का दिखेगा। तो लीफ में ज्यादा क्लोरोफिल है इसलिए ग्रीन कलर दिखता है, सिंपल सा है। बोले ठीक है, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन। ये बताइए कि chlorophyll A is made of two parts, एक होगा हेड पार्ट। चलो second question, what is the shape of chlorophyll A? Chlorophyll का शेप कैसा होता है? What is the shape of chlorophyll A? तो मैंने आपको बताया था, सिंपल सा क्वेश्चन था, नीट के एग्जाम में आएगा। बोले सर बहुत आसान है, टैडपोल से। आंसर is the tadpole से। और chlorophyll is A is made up of the head, head में चार रिंग होंगे इसलिए इसे कहेंगे tetrapyrrole, tetrapyrrole, P Y R, one minute, tetra का मतलब हो गया चार, tetrapyrrole ring, P Y double R ring. और जो टेल पार्ट होगा वो बना होगा फाइटॉल टेल से, फाइटॉल टेल से। चलिए फटाफट, ठीक है, तो जो हेड है उस पूरा टेट्रापायरोल जो मिलकर के बनता है उसे हम लोग कहते हैं पोरफायरिन हेड, पोरफायरिन हेड। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा कि जो पोरफायरिन हेड होता है वो कैसा होगा, पोलर होगा, नॉन पोलर होगा, वाटर सॉल्युबल होगा, हाइड्रोफिलिक होगा या हाइड्रोफोबिक होगा। तो आपका बोलना सर ये वाटर सॉल्युबल है, ये है सर हाइड्रोफिलिक, और ये मेम्ब्रेन के ऊपर होगा, फिलिक होगा, मेम्ब्रेन के ऊपर होगा। और जो टेल है वो सर पानी से डरता है, हाइड्रोफोबिक होगा, हाइड्रोफोबिक होगा, लिपिड सॉल्युबल होगा। इसलिए मैंने आपको बताया था ये थाइलेक्वाइड का मेम्ब्रेन है, थाइलेक्वाइड के मेम्ब्रेन पे क्या होगा, टेल पार्ट होगा और ऊपर में क्या होगा, हेड पार्ट होगा, और लाइट गिरेगा हेड पार्ट में और हेड पार्ट ही रिलीज करेगा इलेक्ट्रॉन। तो ये याद रखना है। चलो third question, what is the dimension of, what is the dimension of chlorophyll? अगर क्वेश्चन में आ गया डायमेंशन ऑफ क्लोरोफिल बताइए, तो मैंने आपको बताया था हेड पार्ट का डायमेंशन कितना बताया था, 15 इंटू 15 एंगस्ट्रम, और जो टेल पार्ट था, जो मैंने टेल पार्ट बनाया था वो था 20 एंगस्ट्रम। तो ये याद रखिएगा आपको क्लोरोफिल ए के बारे में। नेक्स्ट सर, क्लोरोफिल ए पाया कहां जाता है? तो एकदम सिंपल एंड स्वीट सा आंसर होगा, इसमें ज्यादा आपको सोचना ही नहीं है। जहां भी Photosynthesis में दौरान, जहां भी Photosynthesis के दौरान ऑक्सीजन रिलीज होगा, यानी वो करेगा ऑक्सीजेनिक Photosynthesis, वो ऑक्सीजन अगर रिलीज करेगा तो आंसर करके आना वहां क्लोरोफिल ए मस्ट होगा। तो सर कहां कहां दुनिया में कौन ऑक्सीजेनिक है? दुनिया में सर कौन ऑक्सीजेनिक है? सिंपल आंसर, यानी कि दुनिया में सारे ऑक्सीजेनिक है एक्सेप्ट you bacteria, पुराने बैक्टीरिया, you bacteria जैसे ग्रीन सल्फर बैक्टीरिया, जैसे पर्पल सल्फर बैक्टीरिया, ये बोलेंगे भाई साहब मैं ऑक्सीजन रिलीज नहीं करूंगा, मैं कैसा हूं, एनॉक्सीजेनिक हूं, मैं हूं एनॉक्सीजेनिक, मैं Photosynthesis में ऑक्सीजन रिलीज नहीं करूंगा। अगर रिलीज नहीं करोगे तो तुम्हारे अंदर क्लोरोफिल ए नहीं होगा, क्लोरोफिल ए is absent.
इनको छोड़ दो, इस बैक्टीरिया के ग्रुप को छोड़ दो, दुनिया में जो ऑर्गेनिज्म मिलेगा ना, जो फोटोसिंथेसिस करता है, जैसे blue green algae oxygen release करेगा तो क्लोरोफिल ए होगा, green algae chlorophyll A, brown algae chlorophyll A, red algae chlorophyll A. Protista kingdom अगर वो फोटोसिंथेसिस करता है, जैसे कि डायटम्स, डाइनोफ्लैजिलेट्स, यूग्लिनोइड, जो भी फोटोसिंथेसिस करेगा और उसमें ऑक्सीजन अगर रिलीज करेगा तो दे कंटेन क्लोरोफिल ए। इसलिए सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनेगा, क्लोरोफिल ए को कहेंगे universal photosynthetic pigment. Universal photosynthetic pigment, ये याद रखिएगा, कभी गड़बड़ मत कीजिएगा। फोटोसिंथेटिक पिगमेंट दुनिया में जहाँ भी ऑक्सीजेनिक होगा वहाँ क्लोरोफिल ए मस्ट होगा। इसलिए गलती से प्लांट किंगडम चैप्टर निकाल लीजिए। ग्रीन एल्गी देखिए सर ए है, ब्राउन एल्गी क्लोरोफिल ए है, रेड एल्गी क्लोरोफिल ए है। अगर प्रोटिस्टा किंगडम देखिएगा वहाँ भी क्लोरोफिल ए है। और अगर ब्लू ग्रीन एल्गी पढ़िएगा बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन में, वहाँ भी क्लोरोफिल ए होगा। सभी जगह है, इसलिए यूनिवर्सल फोटोसिंथेटिक पिगमेंट नाम दिया जाएगा। तो कोई गड़बड़ नहीं करना है, बड़ा इंपॉर्टेंट है और ध्यान से सुनना है। क्लियर है? और ये क्लोरोफिल ए हमारा रिएक्शन सेंटर के तरह काम करेगा, रिएक्शन सेंटर के तरह काम करेगा। बोले ये क्या है सर? अरे यही क्लोरोफिल ए पे लाइट गिरेगा तो वो इलेक्ट्रॉन इजेक्ट करेगा। याद करो सनलाइट आएगा, पहले वो फोटो सिस्टम पे गिरेगा, क्लोरोफिल बी पे, कैरोटीन पे, ज़ैंथोफिल पे। सभी लोग लाइट पकड़ेंगे और लाइट को पकड़ करके क्लोरोफिल ए को दे देंगे, भैया तू ही मेन है, तू ही मेन है, तेरे अंदर ताकत है इलेक्ट्रॉन को एक्साइट करके निकालने की। इसलिए इसे मैं कहूँगा मेन फोटोसिंथेटिक पिगमेंट। यही रिएक्शन सेंटर के तरह काम करेगा, इलेक्ट्रॉन एक्साइट यही करेगा, क्लोरोफिल बी नहीं करेंगे, कैरोटीन नहीं करेगा, ज़ैंथोफिल नहीं करेंगे। इसलिए एक और नाम देंगे main photosynthetic pigment, main photosynthetic pigment. चलो तो इतना इनफ हो गया क्लोरोफिल ए के बारे में, ठीक है। चलो फटाफट क्वेश्चन बनाए, चलो फटाफट जाइए और बताइए what is the formula of chlorophyll A. चलो फटाफट अब फाइव क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। What is the formula of chlorophyll A? Go to the message box and answer. Write the formula of chlorophyll A.
ठीक है, I think सभी को याद होगा। Write the formula of chlorophyll A. इतने देर में तो रट्टा मार लिया होगा। चलो ठीक है, चलो next question, what is the formula of chlorophyll B? What is the formula of chlorophyll B? What is the formula of chlorophyll B? देखते कौन इस बार बताता है। कल्पना अनुभव का करेक्ट है, C fifty five, H seventy, O six, N four, M G. ठीक है, करेक्ट। चलिए बताइए, क्लोरोफिल ए और बी में, क्लोरोफिल ए और बी में सेकेंड रिंग पे किस मॉलिक्यूल का डिफरेंस होता है? क्लोरोफिल ए और बी में जो टेट्रापायरोल रिंग है, जो सेकेंड रिंग है, सेकेंड पायरोल रिंग है, उनके अंदर में किस मॉलिक्यूल का डिफरेंस होता है? तो आंसर है सर सिंपल है, क्लोरोफिल ए में मिथाइल होगा और क्लोरोफिल बी में अल्डिहाइड होगा। एकदम सिंपल सा। चलो ठीक है, मिथाइल होगा, एक में एल्डिहाइड होगा। ठीक है, next question, what is the shape of chlorophyll A? What is the shape of chlorophyll A? ठीक है, तो आंसर एकदम सिंपल सा है, टैडपोल। ठीक है, answer is the tadpole shape. चलो third, what is the dimension of chlorophyll A? What is the dimension of chlorophyll A? What is the dimension of chlorophyll A? Chlorophyll A का डायमेंशन, लंबाई चौड़ाई बताना है। ठीक है, तो जो हेड पार्ट होगा 15 इंटू 15 हेड, और जो टेल होगा वो 20 एंगस्ट्रम का होगा। जो टेल होगा वो होगा 20 एंगस्ट्रम का। चलो ठीक है, what is the colour of chlorophyll A? What is the colour of chlorophyll A? What is the colour of chlorophyll A? Yellowish green नहीं, bluish green, bluish green, yellowish green तो क्लोरोफिल बी का होगा। ठीक है, who is the universal photosynthetic pigment? Who is the universal photosynthetic pigment? ठीक है, answer is the chlorophyll A. ठीक है, किस ऑर्गेनिज्म में क्लोरोफिल ए नहीं पाया जाता? दुनिया का ऐसा कौन सा फोटोसिंथेटिक ऑर्गेनिज्म है जिनके अंदर में क्लोरोफिल ए नहीं पाया जाएगा?
तो बोलेंगे सर दुनिया में सब जगह पाया जाएगा, you bacteria को छोड़ दीजिए, वो ग्रीन सल्फर पर्पल सल्फर क्या होता है मुझे नहीं मालूम, उसको छोड़ दीजिए, बाकी सभी जगह पाया जाएगा। चलो ठीक है, ठीक है, ठीक है, करेक्ट है, यहाँ तक याद रखना। चलो नेक्स्ट, सर ये बनता किससे? सर ये बनता किससे? तो जब आप रिस्पिरेशन चैप्टर पढ़ रहे थे, मुझे याद है जब आप रिस्पिरेशन चैप्टर पढ़ रहे थे तो मैंने बताया था, चलो रिवाइज करा देता हूँ। एक एमाइनो एसिड होता है जिसका नाम होता है ग्लाइसिन। आप पढ़िएगा एक एमाइनो एसिड के बारे में जिसका नाम होता है ग्लाइसिन, मैं पढ़ाऊंगा बायोमोलिक्यूल्स में। और रिस्पिरेशन चैप्टर में एक प्रोडक्ट बनता है इंटरमीडिएट, एनसीईआरटी में गिवन है, उसका नाम है succinyl coenzyme, succinyl coenzyme A. NCERT में बड़ा इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा, सक्सिनाइल कोएंजाइम ए। ठीक है सर, दोनों मिलते हैं और मिलने के बाद में बनाते हैं क्लोरोफिल, नहीं बनाते, ध्यान से सुनिएगा, वो बनाते हैं प्रोटो क्लोरोफिल यानी इनएक्टिव क्लोरोफिल, प्रोटो क्लोरोफिल याद रखिएगा वो इनएक्टिव है, अभी एक्टिव नहीं है। प्रोटो क्लोरोफिल अभी इनएक्टिव लिख देता हूं कि तुम लोग कंफ्यूज ना हो, इनएक्टिव क्लोरोफिल। बोले ठीक है सर, अब क्या होगा? अब इसके ऊपर में गिरेगा sunlight. Sunlight is essential for formation of chlorophyll. अब इसके ऊपर में गिरेगा सनलाइट, सनलाइट, और इसमें जुड़ेंगे हाइड्रोजन प्लस एच टू, हाइड्रोजन जुड़ेगा तो ये बनेंगे क्लोरोफिल, तब ये बनेगा क्लोरोफिल। इसलिए एक बार नीट में क्वेश्चन पूछा गया था, नीट में छोड़ो ना, मैं तुम्हें घर पे एक्सपेरिमेंट बता रहा हूं। तुम्हारे घर में कोई प्लांट वलांट है? बोले हाँ सर है। उस प्लांट को निकालो और एक अंधेरे रूम में बंद कर दो, कहीं से लाइट नहीं आना चाहिए, अंधेरे रूम में एक आध हफ्ते के लिए बंद कर दो। बोले ठीक सर, निकालेंगे तब, जब निकालोगे ना तो जो हरे रंग का लीफ है वो पीले रंग में कन्वर्ट हो जाएगा। सर कैसे पीले रंग में कैसे कन्वर्ट हो गया? तो क्लोरोफिल लीफ में लगातार बनते रहता है, बनता है टूटता है, बनता है टूटता है, और बनने के लिए चाहिए सनलाइट, और तुमने एक हफ्ते के लिए उस प्लांट को बंद कमरे में रख दिया, तो बंद कमरे में सनलाइट तो आया नहीं, तो क्लोरोफिल बना नहीं, और क्लोरोफिल के चलते होता है हरा रंग, वो हरा रंग लूज करते जाएगा और वो पीलापन की तरफ बढ़ते चला जाएगा ना, और मुरझा जाएगा। जाहिर सी बात है Photosynthesis करेगा नहीं, खाना बनेगा नहीं, स्टार्च बनेगा नहीं, प्लांट का ग्रोथ होगा नहीं। इसी को एक वर्ड नीट के एग्जाम में पूछा था, इटायोलेशन क्या होता है? इटायोलेशन क्या होता है? ध्यान से सुनना।
जब आप प्लांट पे एक्सपेरिमेंट करते हो, उसे सनलाइट नहीं देते हो, तो सनलाइट नहीं देंगे क्लोरोफिल नहीं बनेगा, क्लोरोफिल नहीं बनेगा तो प्लांट हो जाएगा येलो कलर का, ठीक है, प्लांट में Photosynthesis नहीं होगा, स्टार्च नहीं बनेगा, तो ऑटोमेटिक प्लांट का ग्रोथ रुक जाएगा, प्लांट थोड़ा खराब सा दिखेगा, मरा हुआ टाइप का दिखेगा। इसी प्लांट को कहते हैं इटायोलेशन, याद रखना। सेकेंड चीज, ये मिनरल न्यूट्रिशन इन प्लांट में लिखा है, मिनरल न्यूट्रिशन इन प्लांट में ये वर्ड लिखा है, बड़ा इंपॉर्टेंट है। देखो बहुत इंपॉर्टेंट लाइन बता रहा हूँ, एनसीईआरटी लिखती है ये वर्ड कि क्लोरोफिल ए, ए क्लोरोफिल का पार्ट कौन है? क्लोरोफिल ए में C fifty five, H seventy two, O five, N four, M G. ध्यान से सुनो, क्या बच्चा लोग ये बता सकते हो क्लोरोफिल में क्या आयरन नाम का मेटल है? बोले सर नहीं है, कहाँ दिख रहा है सर, यहाँ आयरन कहाँ है सर, यहाँ तो मैग्नीशियम है। एनसीईआरटी यही लाइन लिखता है मिनरल न्यूट्रिशन में, पढ़ना जा करके। Iron is not the component of chlorophyll, iron is not the component of chlorophyll, but it act as catalyst, it act as catalyst in the formation of chlorophyll. इस क्लोरोफिल के बनने में वो कैटलिस्ट का रोल प्ले करेगा। आयरन जो है उसका पार्ट तो नहीं है, लेकिन क्लोरोफिल बनने के दौरान में वो एसेंशियल है। और अगर आपने आयरन की कमी कर दी, मिट्टी में आयरन नहीं डाला, तो क्लोरोफिल नहीं बनेगा। इसे हम लोग कहेंगे क्लोरोसिस। क्लोरोसिस जो आपने मिनरल न्यूट्रिशन में पढ़ा भी है, तो याद रखना ये एनसीईआरटी का वर्ड है। Magnesium is the component of chlorophyll. Magnesium था ना सेंटर में, आयरन थोड़ी था। Iron is not the component of chlorophyll, but it act as catalyst in the formation of chlorophyll. अगर आयरन की कमी की, क्लोरोफिल नहीं बनेगा और लीफ येलोइश कलर हो जाएगा। क्लोरोफिल तो बन नहीं रहा है और क्लोरोफिल लगातार बनते हैं, टूटते हैं, बन तो रहा नहीं, टूट रहा है, तो वो येलोइश कलर में कन्वर्ट होने लगेगा, जिसका नाम क्लोरोसिस कहेंगे। ये बड़ा इंपॉर्टेंट लाइन है, एनसीईआरटी में गिवन है मिनरल न्यूट्रिशन। चलो ठीक है, तो मेरे में से सभी बच्चों को समझ में आ गया। चलो फटाफट हैंड रेज कर दो, एक बार हैंड रेज कर दो। क्लोरोफिल शायद क्लियर हो गया होगा सभी को, ठीक है। चलो अब देखिए हम लोग चलते हैं कैरोटीनॉइड्स की तरफ। सर मेन काम तो क्लोरोफिल का है, तो कैरोटीनॉइड्स क्यों होते हैं? चलो पढ़ते हैं, चलिए फटाफट सीखते हैं। कैरोटीनॉइड्स एनसीईआरटी में बहुत खतरनाक लाइन लिखा है इसके बारे में, लोग पढ़ते हैं और छोड़ देते हैं, सर समझ में तो आया नहीं तो छोड़ देते हैं। प्रॉब्लम क्या है, हम लोग एनसीईआरटी तो पढ़ते हैं लेकिन वर्ड समझ में आता नहीं, पढ़ा छोड़ दिया, बोले सर बहुत डिफिकल्ट था, सर एनसीईआरटी में कुछ लिखा था कुछ पता नहीं चला, छोड़ दिया। समझो कैरोटीनॉइड्स दो तरह के, एक ऑरेंज कलर वाला कैरोटीन, सर फार्मूला बता दीजिए, लिखिए formula C fifty five H seventy two, C fifty five H seventy two, hydrocarbon से बच्चा लोग, कोई ऑक्सीजन तो है नहीं, hydrocarbon C N H two N ऐसा पढ़ते हो ना, तो ये कैरोटीन कुछ नहीं है, एक तरह का हाइड्रोकार्बन है। कलर कैसा सर? तो अभी तो बता दिया भाई, ऑरेंज कलर का, ऑरेंज कलर का, ठीक है। सेकंड मैंने बोला ज़ैंथोफिल, ज़ैंथोफिल सर ये कलर कैसा होता है? तो येलोइश कलर बोला तो। सर फार्मूला बता सकते हो? सुनो, ज़ैंथोफिल कुछ नहीं, कैरोटीन का ऑक्सीडाइज्ड फॉर्म, कैरोटीन का oxidise form C fifty five H seventy two, oxygen डाल दो, हो गया ज़ैंथोफिल। बस कई तरह के होते, एक और बना दिया C fifty five H seventy two और यहां लिख दिया ओ टू, हो गया। बस कैरोटीन में ऑक्सीजन जोड़ दो, ज़ैंथोफिल बन जाएगा। एकदम सिंपल है। इसलिए मॉलिक्यूलर वेट अब तो बता दोगे सर, मॉलिक्यूलर वेट बताएं सबसे ज्यादा किसका होगा या कैसा होगा, तो वो अब सर हो गया, देखो ना यहाँ सी फोर्टी, एक मिनट एक मिनट एक मिनट, इसमें थोड़ा सा सुधार कर देता हूं भाई, सी फोर्टी है भाई, सी फोर्टी, सी फोर्टी, एक मिनट, ठीक है, ये तो मैंने क्लोरोफिल का बता दिया था, C forty H fifty six, ठीक है, ये है C forty H fifty six oxygen या C forty H fifty six O two. चलो वो तो मैंने क्लोरोफिल ए का बता दिया था, चलो ठीक है। तो बस कुछ नहीं करना है, कैरोटीन में आप ऑक्सीजन को जोड़िए, ये बन जाएगा ज़ैंथोफिल, ज़ैंथोफिल। अब ध्यान से सुनना है सर, कैरोटीन कहां होता है? कैरोटीन कई तरह के होते हैं, लेकिन प्लांट में मेनली जो कैरोटीन पाया जाता है वो होता है बीटा कैरोटीन।
जो गाजर में आपको दिखता है, आप खाते भी हो, beta carotene is the main. कई तरह के होते हैं, अल्फा, बीटा, गामा, लेकिन प्लांट में मेनली कौन होता है? Beta carotene. और ये कैरेट में, गाजर में आपको दिखता है। सर गाजर क्यों खाना चाहिए? ध्यान से सुनो, गाजर जब तुम खाते हो, कैरेट खाते हो, आपके अंदर जाके मेटाबोलाइज होता है, और मेटाबोलाइज होने के बाद ये बनाता है, हाँ, बीटा कैरोटीन जो है वो बनाता है विटामिन ए। इसलिए बीटा कैरोटीन को कहते हैं प्रिकर्सर ऑफ विटामिन ए। गाजर क्यों खाना चाहिए? बोले सर आई साइट, आंखों की रोशनी ठीक होती है। कैसे? गाजर खाया, उसमें क्या है? बीटा कैरोटीन। बीटा कैरोटीन आपके अंदर जाएगा, वहां मेटाबोलाइज होगा और बनाएगा विटामिन ए, जो आपके आई साइट के लिए रिस्पॉन्सिबल है। इसलिए आपकी मम्मी बचपन में बोलती थी गाजर खाया करो, आई साइट अच्छा होगा। इसलिए आपके बायोटेक में एक वर्ड आया होगा गोल्डन राइस, याद करो गोल्डन राइस। हमने राइस प्लांट में बीटा कैरोटीन का जीन डाल दिया। राइस प्लांट में मैंने किसका जीन डाल दिया? राइस प्लांट में हमने बीटा कैरोटीन बनाने वाला जीन डाल दिया। अब उस राइस को मैं खाऊंगा तो उस राइस के अंदर क्या है? बीटा कैरोटीन बनाने वाला जीन। बीटा कैरोटीन क्या बनेगा? विटामिन ए। और विटामिन ए से हमारा नाइट ब्लाइंडनेस का प्रॉब्लम सॉल्व हो सकता है। तो हर बार नीट में तो क्वेश्चन आता था कि गोल्डन राइस क्यों, तो आंसर था उसका नाइट ब्लाइंडनेस के प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए। कलर ब्लाइंडनेस मत याद करना, नाइट ब्लाइंडनेस, क्योंकि कलर ब्लाइंडनेस तो जेनेटिक डिसऑर्डर होता है, उसे कोई ठीक नहीं कर सकता ना। नाइट ब्लाइंडनेस विटामिन ए की कमी से होती है, याद करो, विटामिन ए की कमी से नाइट ब्लाइंडनेस कैसे ठीक कर सकते हो? विटामिन ए खाएंगे, विटामिन ए नहीं मिला तो कैरेट खा लीजिए, गाजर खा लीजिए। लेकिन सर प्लांट में क्यों होता है? सर प्लांट में क्यों होता है कैरोटीन? प्लांट में क्या करता है? चलो एक काम, अब देखिए ध्यान से, ज़ैंथोफिल कई तरह के होते हैं, लेकिन प्लांट में जो मेन ज़ैंथोफिल होता है उसका नाम होता है ल्यूटीन। प्लांट में कई तरह के ज़ैंथोफिल पाए जाते हैं, लेकिन मेनली हायर प्लांट में जो देखा जाता है वो ल्यूटीन नाम का देखा जाता है। एक और नाम बताओ, आपने ब्राउन एल्गी का नाम सुना है? बोले हाँ। कैसा कलर दिखता है? ब्राउनिश कलर दिखता है। क्यों?
एनसीईआरटी में प्लांट किंगडम में जाके देखना, एनसीईआरटी में जो प्लांट किंगडम चैप्टर है वहाँ देखना ब्राउन एल्गी, एनसीईआरटी में लिखा है ये वर्ड, दे तो ब्राउनिश इन कलर, वो ज्यादा ब्राउन दिख सकता है। Depend on the pigment xanthophyll, एक जैंथोफिल है जिसका नाम है फ्यूकोजैंथीन। फ्यूकोजैंथीन ये भी क्या है, एक तरह का जैंथोफिल है। अगर फ्यूकोजैंथीन ज्यादा तो ग्रीन के जगह ब्राउन दिखने लगेगा और वो ब्राउन एल्गी कहलाएगा। तो वो ब्राउन एल्गी में जो आपका फ्यूकोजैंथीन था वो कोई नया पिगमेंट नहीं था, वो जैंथोफिल ही था। तो याद रखना है, बहुत इंपॉर्टेंट है। प्लांट किंगडम में जो ब्राउन एल्गी है उनके अंदर में एक स्पेशल जैंथोफिल है जिसका नाम है क्या, फ्यूकोजैंथीन। फ्यूकोजैंथीन ज्यादा अमाउंट में तो डार्क ब्राउन कलर का दिखेगा, कम फ्यूकोजैंथीन है लाइट ब्राउन कलर का दिखेगा। तो यही कहानी है। चलो ठीक है सर, कैरोटिनॉइड्स करते क्या है? सर कैरोटिनॉइड्स करते क्या है? तो बोलता है एनसीईआरटी में बड़ा खतरनाक वर्ड है, कैरोटिनॉइड्स क्या करते हैं ये समझना है। कैरोटिनॉइड्स करते क्या है, ध्यान से देखिए, ध्यान से सुनिएगा, गड़बड़ नहीं करना है। एनसीईआरटी कहता है एक खतरनाक वर्ड, it prevents photosystem. ये जो होता है, जो फोटो सिस्टम है, फोटो सिस्टम में कौन है, एक रिएक्शन सेंटर है, रिएक्शन सेंटर है, ये है रिएक्शन सेंटर जो क्लोरोफिल ए से बना है। इस रिएक्शन सेंटर को फोटो ऑक्सीडेशन से बचाता है। अब तुम बोलोगे सर ये फोटो ऑक्सीडेशन क्या होता है? एनसीईआरटी में यही वर्ड लिखा है, it prevents reaction centre from photo oxidation. वो रिएक्शन सेंटर को फोटो ऑक्सीडेशन से बचाता है। अब तुम बोले ये फोटो ऑक्सीडेशन क्या है सर, ये तो समझ में नहीं आया। सिंपल भाषा में सीखो, ज्यादा टफ नहीं करना है, सिंपल लैंग्वेज। देखो अगर इंटेंसिटी ऑफ लाइट ज्यादा है, यानी कि गर्मी का टाइम है, मई जून का टाइम है, और लाइट ज्यादा अमाउंट में आ रही है, यानी इंटेंसिटी ज्यादा है, यही ना, लाइट ज्यादा आ रही है, इंटेंस है, नंबर ऑफ फोटोन ज्यादा आ रहा है, फोटोन ज्यादा आ रहा है। अगर फोटोन ज्यादा आएगा, अगर फोटोन ज्यादा आएगा तो रिएक्शन सेंटर क्या करेगा, रिएक्शन सेंटर क्या करेगा, वो इलेक्ट्रॉन ज्यादा रिलीज करेगा। लाइट आया, फोटोन रिएक्शन सेंटर में गया, उसके अंदर से इलेक्ट्रॉन को बाहर निकाल दिया, इलेक्ट्रॉन ज्यादा निकल रहा है, इलेक्ट्रॉन ज्यादा निकल रहा है। इलेक्ट्रॉन इसके घर में थोड़ी बैठा है, रिएक्शन सेंटर में इलेक्ट्रॉन थोड़ी ना बैठा है। वो बोलेगा भैया वाटर को, ऑक्सीजन इवॉल्विंग कॉम्प्लेक्स को ऐसा करो, वाटर को तोड़ो, H2O को तोड़े और वाटर को तोड़ करके बनाओ दो इलेक्ट्रॉन, दो प्रोटॉन और half molecule of oxygen, half molecule of oxygen. इस ऑक्सीजन को आप कहते हो नेसेंट ऑक्सीजन। ये फ्री रेडिकल के फॉर्म में होता है, फ्री रेडिकल के फॉर्म में होता है ये ऑक्सीजन। ये हाईली अनस्टेबल है, लीथल है, ये मार सकता है। सर किसको? ये ऑक्सीजन रिएक्ट करेगा रिएक्शन सेंटर से, इसी को एनसीईआरटी कहता है नेसेंट ऑक्सीजन, नेसेंट ऑक्सीजन। ये ऑक्सीजन हाईली अनस्टेबल है और वो रिएक्शन सेंटर को ऑक्सीडाइज करा देगा, यानी उसे खराब कर देगा। इसी वर्ड को नाम दिया फोटो ऑक्सीडेशन, फोटो ऑक्सीडेशन। तो ध्यान से सुनना जो मैं बोलूँगा। अगर मई जून का टाइम है, सनलाइट से फोटोन ज्यादा आ रहा है, फोटोन नंबर ऑफ फोटोन ज्यादा है पर यूनिट एरिया, तो इलेक्ट्रॉन का इजेक्शन ज्यादा होगा, रिएक्शन सेंटर ज्यादा इलेक्ट्रॉन निकालेगा, इलेक्ट्रॉन की भरपाई कौन करेगा? वाटर टूटेगा। और वाटर जब टूटता है, फोटोलिसिस ऑफ वाटर, तो वाटर टूटेगा तो क्या रिलीज करेगा? नेसेंट ऑक्सीजन। ये ऑक्सीजन हाईली अनस्टेबल है और वो रिएक्शन सेंटर से बाइंड करेगा और उसे करेगा फोटो ऑक्सीडेशन, यानी permanent damage, permanent damage, permanent damage करेगा। बोले सर परमानेंट डैमेज हो गया तो फिर काम नहीं करेगा, खत्म खत्म, फोटो सिस्टम खत्म। सर खत्म हो जाएगा तो अब नहीं होगा, फोटो सिस्टम खत्म हो जाए। ये एनसीईआरटी में दो बार लिखा गया है, ये टर्म एनसीईआरटी में दो बार यूज किया गया है, ध्यान से सुनना। तो सर कैसे बचाएँ? फोटोन ज्यादा आ रहा है, इलेक्ट्रॉन ज्यादा निकल रहा है, पानी ज्यादा टूटेगा, ज्यादा नेसेंट ऑक्सीजन रिलीज होगा, सर बचाएँ कैसे? तब आएगा कैरोटिनॉइड्स, बोलेगा मैं हूँ, अभी टेंशन मत लो, मैं सील्ड करूँगा। एनसीईआरटी का वर्ड है two thousand, uh, two one three page number पे शायद, ये सील्ड करेगा ना रिएक्शन सेंटर को। सर कैसे? ध्यान से देखो, कैरोटिनॉइड्स होते हैं hydrocarbons, C single bond, double bond, single bond, double bond, इसी को आप कहते हो ना कॉन्जुगेशन में है सिंगल डबल सिंगल डबल, यही है आपका कैरोटिनॉइड्स। बोले ठीक। अब यहाँ आ गया नेसेंट ऑक्सीजन, फ्री रेडिकल वाले ऑक्सीजन, हाईली अनस्टेबल।
किसी से टकराया परमानेंट डैमेज करते हैं। तो बोले सर अब क्या करेगा? टेंशन मत लो, टेंशन मत लो। ये बोलेगा कैरेटिनॉइड, देखो भैया मेरे पास सिंगल बॉन्ड भी है और डबल बॉन्ड भी है, डबल बॉन्ड को मैं तोड़ूँगा और तुम्हें एडजस्ट कर लूँगा तुम्हारे नेसेंट ऑक्सीजन को। मेरे पास सिंगल बॉन्ड भी है और मेरे पास है डबल बॉन्ड, डबल बॉन्ड को तोड़ूँगा, इस नेसेंट ऑक्सीजन को पिक कर लूँगा। तो नेसेंट ऑक्सीजन पकड़ में आ गया, जो हाईली अनस्टेबल था उसे पकड़ लिया। और बाद में जब ये रिएक्शन कंप्लीट हो जाएगा तो बाद में बोला जाता है ये कैरेटिनॉइड्स वापस अपने शेप में लौट जाएगा, वापस अपने C single bond, double bond, single bond, double bond में लौट जाएगा और जो नेसेंट ऑक्सीजन है उसे ऑक्सीजन मॉलिक्यूल के फॉर्म में रिलीज कर दिया जाएगा। तो जो फ्री रेडिकल वाला ऑक्सीजन था, बहुत ही जो डेंजरस था, नेसेंट ऑक्सीजन, फोटो ऑक्सीडेशन करने वाला था, मैंने उसे मॉलिक्यूल में अब वो स्टेबल फॉर्म ऑफ ऑक्सीजन में कन्वर्ट कर दिया। तो एनसीईआरटी में इसलिए तो लिखा है they will shield, shield का मतलब क्या होता है? बचाना। They will shield the reaction centre. Reaction centre में जो क्लोरोफिल ए है उसे मैं शील्ड कर रहा हूं, बचा रहा हूं। क्लियर है? ये बहुत खतरनाक वर्ड है, ये लोग पढ़ते हैं ऊपर से चला जाता है, तो टेंशन नहीं लेना है, बस एक लाइन में याद रखना। इसका मेन काम है शील्ड करना, क्लोरोफिल ए को बचाना, क्योंकि फोटोन ज्यादा गिरेगा, फोटोन ज्यादा गिरेगा, इलेक्ट्रॉन ज्यादा निकलेगा। इलेक्ट्रॉन की भरपाई वाटर के टूटने से होती है, वाटर ज्यादा टूटेगा, वाटर ज्यादा टूटेगा तो नेसेंट ऑक्सीजन ज्यादा निकलेंगे और नेसेंट ऑक्सीजन रिएक्ट करेगा क्लोरोफिल ए से और फोटो ऑक्सीडेशन कराएगा। फोटो का मतलब लाइट, देखो लाइट की इंटेंसिटी आई, ऑक्सीजन से जुड़ गया, फोटो ऑक्सीडेशन, और परमानेंट डैमेज कर देगा। इस परमानेंट डैमेज से बचाने के लिए मैं हूँ कैरेटिनॉइड्स, मैं उस ऑक्सीजन को पकड़ लूँगा और पकड़ करके मैं उस नेसेंट ऑक्सीजन को जो हाईली लीथल था, जानलेवा था, उसे मैंने कन्वर्ट कर दिया, उसे मैंने कन्वर्ट कर दिया किसके? Stable form of oxygen molecule में। इसलिए आपका कैरेटिनॉइड शील्डिंग इफेक्ट देगा, वो शील्ड करेगा क्लोरोफिल ए को। ये बड़ा इंपॉर्टेंट लाइन है, बच्चे पढ़ते हैं छोड़ देते हैं क्योंकि समझ में आता नहीं, इसलिए छोड़ देते हैं। चलो ठीक है, क्लियर है या फिर से समझाना है? बोलो फटाफट, हैंड रेज करो। रीति तुम्हें आ रहा है समझ में? ऊपर से बाउंस कर रहा है।
ठीक है ललितेश, आई थिंक क्लियर होगा। मालविका आ रहा है, क्लियर कर लोगे? तो बस एक ही लाइन याद रखना, prevent from photo oxidation, simple है, prevent from photo oxidation. H C मतलब, आ, हाइड्रोकार्बन, एच सी मतलब हाइड्रोकार्बन, जो पढ़ते हो ना केमिस्ट्री में, ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में नहीं आता हाइड्रोकार्बन, एल्कीन, एल्काइन, वही हाइड्रोकार्बन है। चलो ठीक है, तो यहाँ तक क्लियर हो गया। चलो, यानी तुम्हारे पिगमेंट लगभग सारे क्लियर हो गए। अब एनसीईआरटी में एक बड़ा इंटरेस्टिंग एक्सपेरिमेंट दिया है और एनसीईआरटी में ये लिखा भी है, it is a interesting experiment. Engelmann का देखना एनसीईआरटी में आपको जहाँ Photosynthesis स्टार्ट हुआ है ना, उसके फर्स्ट नहीं सेकंड थर्ड, थर्ड पेज पे एक एक्सपेरिमेंट डिजाइन किया गया इंगलमान ना, लिखता है ये बड़ा इंटरेस्टिंग एक्सपेरिमेंट है। बोले सर क्या है? ध्यान से सुनना, कंसंट्रेशन को लूज मत करना। ये समझ में आया एनसीईआरटी के सारे ग्राफ समझ में आ जाएंगे, क्योंकि अभी तुम्हें तीन ग्राफ पढ़ना है, तो ध्यान से सीखिए। बोले सर क्या करना है? सबसे सिंपल कहता है कि पहले आप सनलाइट ले लीजिए, ये व्हाइट लाइट या सनलाइट है, बोले ठीक है, व्हाइट लाइट या सनलाइट, ठीक ले लिया। उसे आप एक प्रिज्म से क्रॉस कीजिए। बचपन में पढ़ा है, बचपन में आपने पढ़ा है कि आप व्हाइट लाइट को जब प्रिज्म से क्रॉस करेंगे तो जो व्हाइट लाइट है वो स्प्लिट हो जाएगा सेवन अलग अलग कलर में, जिसे आप विबग्योर कहते हैं। सभी ने पढ़ा है कि they will split into the violet, indigo, blue ना, green, orange and the red, यही पढ़ा है ना। विबग्योर में वो टूट जाएगा। आई थिंक कितने हो गए, हाँ मैंने फाइव सेवन बनाए। ध्यान से सुनना, तो जो आपने यहाँ पर विबग्योर बनाया है, मैं थोड़ा बड़ा कर देता हूँ ना, थोड़ा आसान लगेगा फिर आपको। ये आपने लिया व्हाइट लाइट, ये लिया व्हाइट लाइट और ये लिया आपने, ठीक है, प्रिज्म। प्रिज्म से गुजारा तो क्या हो गया, सेवन कलर में ये टूट गया, सेवन कलर में ये टूट जाएगा, विब, violet, indigo, blue, green, orange, ठीक है, and last one is the red, red, ठीक है, यही सात कलर में टूटता है। बोले हाँ सर सिंपल है, सबको आता है।
सर इसका वेवलेंथ कितना होता है? एकदम सिंपल वे में समझना, इसका वेवलेंथ की बात कर रहे हैं। तो वेवलेंथ जो होगा, मैंने समझने के लिए वीआईबी जो है वायलेट इंडिगो ब्लू, इसे मैं ब्लू रेंज का लाइट मानूँगा, इसे मैं ब्लू रेंज का लाइट मानूँगा, क्योंकि एनसीईआरटी भी ऐसे ही आपको एक्सप्रेस करेगी। ये मान लो ये ब्लू रेंज का लाइट है, विब वाला ना, और ये जो है आपका ग्रीन और येलो, ये हो गया आपका ग्रीन रेंज का लाइट, ठीक है। और ये आप मान लीजिए, ये मान लीजिए आप red light, one minute, it is a red light. यानी कि आप सिंपल समझने के लिए इस एक्सपेरिमेंट को तीन कलर में डिवाइड कर दीजिए। एक हो गया ब्लू, एक हो गया आपका ग्रीन और एक हो गया आपका रेड। मैंने समझने के लिए विबग्योर में सेवन कलर है, मुझे मालूम है, लेकिन मैंने समझने के लिए स्टार्टिंग वाले विब को ब्लू माना, ग्रीन और येलो को मैंने ग्रीन मान लिया, और लास्ट वाले को ऑरेंज और रेड वाले को मैंने रेड से माना ना। अब ये जो सेवन कलर का लाइट है, मैंने एक फ्लास्क पे डाला, ध्यान से सुनना, बोले ठीक है सर। इस फ्लास्क के अंदर में एक सिलेंड्रिकल फ्लास्क है, इस फ्लास्क के अंदर एक एल्गी ग्रो कर रहा है जिसका नाम है क्लैडोफोरा, और नीट के एग्जाम में यही क्वेश्चन पूछा था। इस एक्सपेरिमेंट में जो एल्गी को ग्रो किया गया है वो कौन सा एल्गी है, तो बोलना फिलामेंटस एल्गी है जिसका नाम है क्लैडोफोरा। तो क्वेश्चन आएगा इंगलमान के एक्सपेरिमेंट में जो एल्गी यूज किया गया था, फिलामेंटस एल्गी, जो ग्रीन एल्गी था, नाम क्या था, लिखना क्लैडोफोरा, क्लैडोफोरा। बोले ठीक है, ध्यान से सुनना। यानी कि ये एल्गी, इसके ऊपर में मैंने ब्लू लाइट, ग्रीन लाइट और रेड लाइट डाला। एल्गी फोटोसेंस करेगा तो क्या रिलीज करेगा? एल्गी फोटोसेंस करेगा तो क्या रिलीज करेगा? सर ऑक्सीजन। सभी को मालूम है फोटोसेंस के दौरान क्या रिलीज होता है, ऑक्सीजन। इंगलमान यही पता करना चाहते थे कि कौन से रेंज के लाइट में ऑक्सीजन ज्यादा रिलीज होगा। तुम फोटोसेंस को कैसे मेजर करोगे? कौन सा प्लांट कितना फोटोसेंस कर रहा है कैसे पता चलेगा? एक घंटे में कितना फोटोसेंस वो कर रहा है, इसका एक ही तरीका है, एक घंटे में उसने कितना ऑक्सीजन रिलीज किया। जितना ज्यादा ऑक्सीजन रिलीज होगा उतना ज्यादा, जितना ज्यादा ऑक्सीजन रिलीज होगा यानी उतना ज्यादा फोटोसेंस का रेट है। एक घंटे।
किया, तुमने 500 रिलीज किया, यानी कि तुम्हारे अंदर में Photosynthesis का रेट ज्यादा हो रहा है। सिंपल सी कहानी। बोले ठीक है सर, यानी ये क्या रिलीज कर रहे हैं, they will release the oxygen. Oxygen Cladophora लिया, वो ऑक्सीजन रिलीज कर रहा है। अब देखना ध्यान से, बड़ा इंटरेस्टिंग एक्सपेरिमेंट है। उन्होंने क्या किया, उन्होंने इसके बगल में जो फिलामेंटस एल्गी था उसके बगल में यहाँ पर ग्रो कराया बैक्टीरिया को, बैक्टीरिया को। बोले सर कैसे बैक्टीरिया, याद रखना एरोबिक बैक्टीरिया, एरोबिक बैक्टीरिया ऐसे बैक्टीरिया जो रहने के लिए, जिंदा रहने के लिए ऑक्सीजन यूज करना पसंद करते हैं। जैसे हम लोग, जैसे हम लोग, हम लोग जिंदा रहने के लिए ऑक्सीजन चाहिए, हम लोग एरोबिक हैं। तो उन्होंने ये येलो कलर वाला बैक्टीरिया लिया जो है एरोबिक बैक्टीरिया, एरोबिक बैक्टीरिया। बहुत सारे बच्चे कंफ्यूज होते हैं एरोबिक में और ऑक्सीजेनिक में, तो यहाँ पर क्लैरिटी बनाओ। ऑक्सीजेनिक, इनऑक्सीजेनिक वो Photosynthesis को बताता है, ऑक्सीजेनिक इनऑक्सीजेनिक बताता है Photosynthesis के दौरान में ऑक्सीजन रिलीज किया या नहीं किया। क्लियर? जैसे क्लैडोफोरा ऑक्सीजेनिक Photosynthesis कर रहा है, Photosynthesis के दौरान ऑक्सीजन रिलीज कर रहा है। और कहीं भी लाइफ में एरोबिक और एनएरोबिक आए तो वो बताता है रिस्पिरेशन को, वो बताता है रिस्पिरेशन को, यानी आप रिस्पिरेशन कर रहे हो ऑक्सीजन के प्रेजेंस में या एब्सेंस में, ये कहलाएगा एरोबिक और एनएरोबिक। Photosynthesis में ऑक्सीजन रिलीज किया या नहीं किया वो कहलाया ऑक्सीजेनिक और एनऑक्सीजेनिक। तो इसमें कंफ्यूज मत होना, बहुत सारे बच्चे अरे सर ऑक्सीजेनिक अभी बोला था फिर एरोबिक बोला, दोनों तो सेम हो गए। नहीं, जो मैंने बोला क्लैडोफोरा जो बैक्टीरिया है ऑक्सीजेनिक Photosynthesis कर रहा है, यानी Photosynthesis में ऑक्सीजन रिलीज कर रहा है। उसके बगल में मैंने एरोबिक बैक्टीरिया को डाल दिया, ये एरोबिक बैक्टीरिया येलो वाला है। बोले ठीक है सर, एरोबिक क्यों लिया? क्योंकि मुझे पता करना था इस एक्सपेरिमेंट में ऑक्सीजन के यूज का। अभी थोड़ी देर रुक जाओ, वापस से एक्सपेरिमेंट को वापस से रिवाइज करो। सिंपल, व्हाइट लाइट लेना है, प्रिज्म पे गुजारना है। प्रिज्म क्या करेगा, उस व्हाइट लाइट को सेवन पार्ट्स में तोड़ देगा। VIBGYOR, violet, indigo, blue, green, yellow, orange, ठीक।
अब मैंने क्या किया, उसे समझने के लिए स्टार्टिंग वाला विब जो है वायलेट इंडिगो ब्लू, उसे मैंने मान लिया भैया ब्लू, बीच वाला ग्रीन, बाद वाला रेड, ठीक। अब मैंने इस लाइट को गिराया एक एल्गी के ऊपर, एल्गी पे लाइट मिला, फोटोसेंस करेगा। कैसा फोटोसेंस है? ऑक्सीजेनिक। वो फोटोसेंस क्या रिलीज किया? ऑक्सीजन रिलीज किया। तो एल्गी ने रिलीज किया ऑक्सीजन। उसके बगल में मैंने बैक्टीरिया प्लेस कर दिया, एरोबिक, जो ऑक्सीजन लविंग बैक्टीरिया, जिसे ऑक्सीजन चाहिए। अब आराम से इंगलमैन चल जाएँगे बेटा चाय कॉफी पीने के लिए। एक्सपेरिमेंट डिजाइन किया, जाओ बेटा कॉफी वॉफी पी करके आओ। थोड़ी देर बाद और लैब में आने के बाद में बड़ा इंटरेस्टिंग चीज दिखेगा। बोले सर क्या दिखेगा? यही तो इंटरेस्टिंग है। आने के बाद में जो दिखा वो मैं बता रहा हूं। आने के बाद में दिखा क्या कि जो इस एरिया में बैक्टीरिया की पॉपुलेशन घट गई, इस एरिया में ग्रीन वाले में बैक्टीरिया की पॉपुलेशन घट गई और ब्लू वाले में बढ़ गई। बैक्टीरिया की पॉपुलेशन ब्लू वाले में ज्यादा दिख रहा है, रेड वाले में ज्यादा दिख रहा है और ग्रीन वाले में कम दिख रहा है। ये मैं नहीं कर रहा हूं, ये एक्सपेरिमेंट में दिखा। ब्लू में ज्यादा, रेड में ज्यादा, ग्रीन में कम। तो मैंने एक ग्राफ बना दिया। ब्लू, देखिए ये ब्लू था, ब्लू में बैक्टीरिया का पॉपुलेशन ज्यादा। इससे थोड़ा सा समझो बैक्टीरिया का पॉपुलेशन ज्यादा क्यों है? क्योंकि यहाँ पास बैक्टीरिया इसलिए ज्यादा है क्योंकि इस एरिया में ऑक्सीजन ज्यादा हुआ। ऑक्सीजन लविंग बैक्टीरिया है, तो जहाँ ऑक्सीजन ज्यादा होगा बैक्टीरिया उधर पहुँच गए। यानी इस एरिया में ऑक्सीजन ज्यादा रिलीज हुआ, ग्रीन वाले में ऑक्सीजन कम, तो बैक्टीरिया का पॉपुलेशन कम है। फिर से रेड वाले रीजन में ऑक्सीजन ज्यादा होंगे तो बैक्टीरिया का पॉपुलेशन ज्यादा होगा। तो थोड़ा लॉजिकल सोचो, इस एरिया में ऑक्सीजन ज्यादा, इस एरिया में ऑक्सीजन ज्यादा और इस एरिया में ऑक्सीजन कम है। इसका मतलब है कि जो सेवन कलर का लाइट तुम गिराते हो उसमें मेनली जो स्टार्टिंग वाले ब्लूइश वाले पार्ट है, ब्लू वाला पार्ट है, वहाँ ऑक्सीजन ज्यादा बनता है, यानी रेट ऑफ photosynthesis ज्यादा है। जो ग्रीन वाला पार्ट है वहाँ पर बैक्टीरिया कम है, यानी वहाँ ऑक्सीजन कम होगा, ऑक्सीजन कम है यानी photosynthesis कम हुआ होगा। और जो रेड वाला पार्ट है, इधर देखिए रेड वाला पार्ट है, वहाँ पर फिर से ऑक्सीजन ज्यादा हो गया। तो अब समझने के लिए इसे तीन पार्ट में डिवाइड कर लो। ये हो गया ब्लू, यहाँ से यहाँ ब्लू, यहाँ से यहाँ ग्रीन और यहाँ से यहाँ रेड। अब तीन पार्ट में डिवाइड कर लो, क्योंकि एनसीईआरटी ने भी डिवाइड किया। अब समझने के लिए तीन पार्ट्स में डिवाइड कर लो। पहला कंपार्टमेंट ब्लू, बैक्टीरिया ज़्यादा, मतलब बैक्टीरिया क्यों ज़्यादा? क्योंकि वहाँ पर खाने पीने की चीज़, ऑक्सीजन ज़्यादा था, बैक्टीरिया उधर चले गए, यानी ऑक्सीजन ज़्यादा है, रेट ऑफ़ photosynthesis ज़्यादा। सेकेंड कंपोनेंट बैक्टीरिया कम, सर कम क्यों है? ऑक्सीजन कम होगा। सर ऑक्सीजन कम क्यों है? क्योंकि photosynthesis कम हुआ होगा, यानी कि ग्रीन लाइट में photosynthesis कम। फिर आगे बढ़ो, बैक्टीरिया ज़्यादा, सर बैक्टीरिया क्यों ज़्यादा? क्योंकि ऑक्सीजन ज़्यादा होगा। सर ऑक्सीजन ज़्यादा क्यों? क्योंकि photosynthesis ज़्यादा हो रहा है, यानी रेड लाइट में photosynthesis ज़्यादा, ब्लू लाइट में ज़्यादा और ग्रीन में कम हो रहा है। यही है ये एक्सपेरिमेंट। I think किसी को क्लियर हुआ या ऊपर से बाउंस किया। तो ये बड़ा इंटरेस्टिंग एक्सपेरिमेंट था ये बताने के लिए कि कौन से लाइट में photosynthesis ज़्यादा होता है। चलो फटाफट हैंड रेज करो, किसी को समझ में आया और जिसको नहीं आया मैसेज करो। एकदम सिंपल सा है, क्लियर है? ऊपर से बाउंस किया, ठीक है, कोई इशू नहीं, सभी को समझ में आ रहा है। रीति मैसेज करो, मैसेज मैसेज में बताओ यस या नो, ठीक है, क्लियर है, कोई इशू नहीं, दिमाग में समझ में आ रहा है। क्वेश्चन क्या आएगा नीट में? क्वेश्चन ये आएगा, इंगलमान के एक्सपेरिमेंट में, हाँ इंगलमान के एक्सपेरिमेंट में जो उन्होंने फिलामेंटस एल्गी लिया था उसका नाम क्या था? चलो फटाफट, इंगलमान के एक्सपेरिमेंट में जो उन्होंने एल्गी लिया था वो कौन सा एल्गी था? देखो लिखा है, फटाफट आंसर करो, फटाफट आंसर करो। एल्गी का नाम क्या था? तो बोलेंगे सर एल्गी का नाम था क्लैडोफोरा। चलिए बताइए सेकंड क्वेश्चन, क्लैडोफोरा ऑक्सीजेनिक है इनऑक्सीजेनिक है? क्लैडोफोरा ऑक्सीजेनिक है इनऑक्सीजेनिक है? तो ऑक्सीजेनिक है, चलो ठीक है। और उसके बगल में आपने कौन से बैक्टीरिया को प्लेस किया, एरोबिक या एनएरोबिक? आपने उसके बगल में कौन से बैक्टीरिया को प्लेस किया है?
आंसर एरोबिक ठीक है। अब बताइए बैक्टीरिया का पॉपुलेशन किस लाइट में ज़्यादा है? ऑप्शन ध्यान से सुनना। Blue light green light red light तो आंसर आपको ध्यान से बोलना है सर, दो जगह। Blue and red blue and red ठीक है? और बैक्टीरिया का पॉपुलेशन कम कहां है? तो answer is the green light तो इसे क्या पता चलता है? रेट ऑफ़ Photosynthesis कहाँ ज़्यादा है? बोलो तो। रेट ऑफ़ Photosynthesis कहाँ ज़्यादा है? Blue red green rate of photosynthesis कहाँ ज़्यादा है? तो बोले सर बहुत आसान है, ब्लू में और रेड में, दो जगह पे ज़्यादा है। ठीक है? और कभी भी आपको रेट ऑफ़ Photosynthesis पता करना है, आप कैसे पता करोगे? कभी भी आपको पता करना है कि कौन सा एल्गी कितना Photosynthesis करता है, कौन सा प्लांट कितना Photosynthesis करता है, कैसे पता करोगे? कभी भी अगर आपको पता करना है रेट ऑफ़ Photosynthesis तो आप कुछ नहीं करो, ऑक्सीजन के अमाउंट को पता करो। जितना ऑक्सीजन रिलीज़ ज़्यादा, Photosynthesis का रेट ज़्यादा होगा। तो एकदम सिंपल है, एकदम सिंपल है ना। अमाउंट ऑफ़ ऑक्सीजन रिलीज्ड ना, ये बताएगा कि Photosynthesis का रेट किस चीज़ पे डिपेंड करता है। तो आप बोलिएगा सर आज जो लाइट है ना सर, सात तरह का कलर है, उसकी क्वालिटी पे डिपेंड करता है, क्वालिटी पे। यानी जब वो ब्लू लाइट है ज़्यादा हो रहा है, ग्रीन लाइट है कम हो रहा है, तो तुम्हारे दिमाग में नहीं चल रहा क्यों ग्रीन लाइट में Photosynthesis कम क्यों हो रहा है, रेड में ब्लू में ज़्यादा क्यों हो रहा है। अब तुम्हारे दिमाग में तो ये चीज़ स्ट्राइक करना चाहिए ना। बोले सर हाँ ऐसा क्यों होता है बता दो। इसके लिए हमें एनसीईआरटी का एक ग्राफ पढ़ना पड़ेगा। बस एक रफ आइडिया दे रहा हूं, ठीक है, कल हम लोग डिटेल से करेंगे, एक रफ आइडिया दे रहा हूं। एनसीईआरटी ने इसके लिए एक ग्राफ डिज़ाइन किया, ध्यान से देखना, ये वाई एक्सिस है और ये है आपका एक्स एक्सिस, ये एक्स और ये वाई। कोई फिजिक्स का ग्राफ नहीं है, डरना नहीं, एकदम सिंपल है। इसका नाम है एब्जॉर्प्शन स्पेक्ट्रम। बोले मतलब सर कुछ नहीं, प्लांट के अंदर में जो तीन तरह के पिगमेंट है, chlorophyll A, chlorophyll B, carotenoids, हमें देखना है कि कौन सा पिगमेंट कितने वेवलेंथ के लाइट को ज़्यादा पकड़ता है, क्योंकि सन में एनर्जी है और सनलाइट कई सारे वेवलेंथ से बना है, उसमें कई तरह के वेवलेंथ है, जिसे आप विबग्योर कहते हैं, जिसे आप विबग्योर कहते हैं। ये क्या है, एक तरह का वेवलेंथ का टाइप ही तो है। और एनसीईआरटी क्या करता है, इसी को लिख दिया यहाँ पास 400 नैनोमीटर है, विब तक 500 है, यानी ये ब्लू वाला पार्ट है। इसे बना दूं मैं ब्लू कलर से थोड़ा कि तुम्हें पहचानना आसान हो जाए। ये ब्लू है, 400 टू 500 ब्लू, 500 टू 600, 500 टू 600 ये ग्रीन है, 500 नैनोमीटर टू 600 ये ग्रीन है, और 600 टू 700 ये रेड है, ये रेड है। ठीक, अगर तुम ये मान लो सेवन कलर को मैंने मेनली ब्लू, ग्रीन और रेड में बांटा है। ये स्टार्टिंग में ब्लू दिख रहा है, फिर आपको ग्रीन दिख रहा है, फिर आपको रेड दिख रहा है। अब मुझे क्या करना है, कौन सा पिगमेंट कितने वेवलेंथ को ज्यादा पकड़ेगा, ध्यान से सुनना। सबसे पहले क्लोरोफिल ए का देखो, आपके पास एनसीईआरटी होनी चाहिए। क्लोरोफिल ए को एनसीईआरटी ने ब्लू कलर से देखा है, यहां देखिए ऐसे बनाए ग्राफ। ग्राफ देखो जितना ज्यादा ऊपर जाएगा यानी उतना वेवलेंथ को ज्यादा एब्जॉर्ब करेगा, जितना पिक उतना लाइट को पकड़ा, उतना एनर्जी को पकड़ा। और फिर ये देखो ग्रीन में धड़ाम से नीचे आ गया, देखो ग्रीन में धड़ाम से नीचे आ गया, ब्लू को पकड़ा, ग्रीन को पकड़ ही नहीं रहा है। सर क्यों? क्योंकि क्लोरोफिल एक ऐसा कलर का है, ग्रीन कलर का, वो तो रिफ्लेक्ट कर रहा है। लाइट आया, मैं ग्रीन को रिफ्लेक्ट कर दूंगा, ब्लू को पकड़ूंगा। फिर देखो वापस से रेड में पिक बन रहा है। एनसीईआरटी में देखो ब्लू कलर का एक ग्राफ बना है, जितना ज्यादा पिक उतना लाइट को पकड़ा। किस रीजन में? तो देखो सर ब्लू वाले में पिक बना लगभग 450 के आसपास, ग्रीन में तो सर धड़ाम से नीचे गिर गया, और फिर सर रेड में फिर से एक पिक बना, यानी दो जगह पे पिक बन रहा है सर, वो दो जगह पे पिक बना रहा है। बोले सर समझ में आ गया, एकदम आसान है, जितना बड़ा पिक उतना ज्यादा लाइट को पकड़ता है। तो मैं क्वेश्चन पूछ रहा हूं, क्लोरोफिल ए किस लाइट को ज्यादा एब्जॉर्ब करना पसंद करता है? आंसर सिंपल है सर, ब्लू लाइट में देखो ना पिक ज्यादा नहीं दिख रहा आपको, और ग्रीन में कम है, इसमें कौन सी चीज है? ब्लू लाइट को ज्यादा पकड़ते हैं, ब्लू लाइट को ज्यादा पकड़ते हैं, इसमें कौन सी बड़ी बात, एकदम करेक्ट। अब हम लोग बनाते हैं क्लोरोफिल बी का। क्लोरोफिल बी का देखो नीचे से ग्राफ बनाया गया, थोड़ा सा थोड़ा सा मॉडिफिकेशन मैं करता हूं, थोड़ा सा मॉडिफिकेशन, ठीक है, थोड़ा सा मॉडिफिकेशन करने की जरूरत है, ठीक है। क्लोरोफिल बी का देखो, अब मुझे बताओ, क्लोरोफिल बी और क्लोरोफिल ए, ब्लू लाइट ज्यादा कौन पकड़ रहा है? ये येलो वाला क्लोरोफिल बी है। बस सिंपल सा क्वेश्चन पूछ रहा हूँ, ब्लू रेंज के लाइट में ज्यादा लाइट को एब्जॉर्ब कौन कर रहा है, क्लोरोफिल ए या क्लोरोफिल बी? जिसका पिक ज्यादा होगा वो लाइट को ज्यादा पकड़ेगा। बोले सर बहुत आसान है सर, क्लोरोफिल बी का पिक ज्यादा है, क्लोरोफिल बी का पिक ज्यादा है, तो ज्यादा लाइट को एब्जॉर्ब कर रहा है। लेकिन ये बहुत खतरनाक क्वेश्चन मैं पूछ रहा हूं, बहुत खतरनाक क्वेश्चन पूछ रहा हूं। ये बताओ, रेड रेंज में यहां से यहां रेड वाला है, यहां से यहां ग्रीन वाला है, मुझे बताना रेड रेंज में, रेड रेंज में क्लोरोफिल ए और क्लोरोफिल बी को देखो, रेड रेंज में लाइट को ज्यादा कौन एब्जॉर्ब कर रहा है, ए और बी? बताओ, रेड रेंज में लाइट को ज्यादा कौन एब्जॉर्ब कर रहा है, ए और बी? बोले सर सिंपल है, ब्लू देखो ना बड़ा है, पिक ज्यादा बड़ा है और ए का छोटा है। हाँ, क्लोरोफिल बी का छोटा है और क्लोरोफिल ए का बड़ा है, तो रेड रेंज में क्लोरोफिल ए, रेड रेंज में क्लोरोफिल ए ज्यादा लाइट को एब्जॉर्ब करेगा कंपेयर टू द बी। और यहां देखो ब्लू रेंज में उल्टा कहानी। इसलिए क्वेश्चन बनाने के दौरान अच्छे से पढ़ना, अच्छे से पढ़ना, ए और बी में डिफरेंस को ढूंढना। ओ ब्लू रेंज पूछा है, रेड रेंज पूछा है, तब आंसर करना। बोले ठीक है सर, याद रहेगा यहां तक। अब देखो, अब खत्म, अब तो कहानी समझ में आनी चाहिए। यहां देखो ध्यान से, बस हो गया। इतना तुम लोग डरते हो कि फिजिक्स का ग्राफ कोई फिजिक्स का ग्राफ नहीं। यहां देखो सर, तीसरा पिगमेंट कौन है? अरे तीसरा पिगमेंट भाई साहब है कैरोटीनॉइड्स। और एनसीईआरटी में देखो भाई लोग, इसके दो पिक इसी रेंज पे बन गए, ब्लू और थोड़ा बहुत बेटा ग्रीन पे, थोड़ा बहुत बच्चा ग्रीन पे देख लो। जो कैरोटीनॉइड्स है, ये व्हाइट वाला क्या है? कैरोटीनॉइड्स, कैरोटीनॉइड्स। ये भी मेनली जो पकड़ता है वो ब्लू रेंज का ही पकड़ रहा है। मेनली देख लो, थोड़ा सा ग्रीन की तरफ जा रहा है, मेनली जो पकड़ता है वो ब्लू रेंज का ही पकड़ रहा है। देख लो मेनली कहां पकड़ रहा है, ब्लू रेंज का ही। और रेड रेंज में जीरो है, रेड रेंज में कैरोटीनॉइड जीरो लाइट को पकड़ता है ना। इसलिए एनसीईआरटी में एक बड़ा इंपॉर्टेंट लाइन लिखा है कैरोटीनॉइड्स के बाद। जो क्लोरोफिल ए है वो ब्लू को पकड़ रहा है और रेड को पकड़ रहा है, लेकिन कैरोटीनॉइड स्लाइटली ग्रीन वाले पार्ट को भी पकड़ रहा है, थोड़ा येलोइश पार्ट को भी पकड़ रहा है। इसलिए ये वाइड रेंज ऑफ प्लांट पे गिरा कौन सा? ब्लू रेंज, क्लोरोफिल ए ने पकड़ लिया, रेड रेंज क्लोरोफिल ए ने पकड़ लिया। सर ग्रीन गिरेगा तो ग्रीन वाले को, येलो वाला गिरा तो सर उसे थोड़ा बहुत पकड़ेगा। कौन? कैरोटीनॉइड्स पकड़ेगा और हैंड ओवर कर देगा क्लोरोफिल ए को, क्योंकि मेन रिएक्शन सेंटर कौन है, मेन काम कौन करता है, इलेक्ट्रॉन निकालने का काम क्लोरोफिल ए। कैरोटीनॉइड्स बोलेगा मैं भी थोड़ा बहुत पकड़ूँगा, टेंशन मत लो, तुम लोग तो नकारा हो, तुम लोग तो जीरो पकड़ते हो। इसलिए तो ध्यान से देखो, इसलिए तो क्लोरोफिल ए ग्रीन कलर का दिखता है, क्योंकि ग्रीन को पकड़ता नहीं, रिफ्लेक्ट करता है। क्लोरोफिल बी ग्रीन को पकड़ता नहीं, रिफ्लेक्ट करता है। कैरोटीनॉइड तो ऑरेंज कलर का है, येलो कलर का है, इसका मतलब है वो येलोइश कलर को ना रिफ्लेक्ट कर रहा है, वो ग्रीन कलर के लाइट को थोड़ा बहुत एब्जॉर्ब करता है और एब्जॉर्ब करके ट्रांसफर करेगा क्लोरोफिल ए को, रिएक्शन सेंटर को। तो बड़ा इंपॉर्टेंट है। तो यही आपको ग्राफ बहुत परेशान करता है, याद रखना। ओवरऑल एक बार वापस से सुन लो, ओवरऑल मैं कहता हूँ कि ब्लू रेंज के लाइट को प्लांट ज्यादा एब्जॉर्ब करता है। देख लीजिए इस कंपार्टमेंट को ब्लू रेंज के लाइट को ज्यादा एब्जॉर्ब करता है, रेड, रेड को भी पकड़ता है लेकिन कम पकड़ता है, और व्हाइट को लगभग नेग्लिजिबल, ग्रीन को लगभग नेग्लिजिबल। तो मेनली पकड़ा जाएगा ब्लू, मेनली पकड़ा जाएगा रेड, और ये आपका जो ग्रीन है वो लगभग नेग्लिजिबल होगा, ग्रीन लगभग नेग्लिजिबल होगा। तो मेरे में से ये ग्राफ सभी बच्चों को क्लियर होनी चाहिए। चलो किसे किसे ये ग्राफ क्लियर हो गया जिसे तुम डरते थे, ठीक है, तो मेरे में से एकदम क्लियर है। अब क्वेश्चन आ गया कि जो पिगमेंट है वो ज्यादा किस रेंज के लाइट को पकड़ेगा, ब्लू, ग्रीन और रेड। बताओ फटाफट। अगर क्वेश्चन मैंने पूछ दिया Photosynthetic Pigment, मैंने ए बी सी का नाम नहीं लिया, मैंने पूछा Photosynthetic Pigment सबसे ज्यादा किस रेंज के लाइट को पकड़ेगा, तीन ऑप्शन है, ब्लू, ग्रीन और रेड। अरेंज कीजिए, चलो अरेंज करके बताइए, ब्लू, रेड और ग्रीन। Photosynthetic Pigment को अरेंज करना है। अच्छा अनुभव, मैं तुम्हारे क्वेश्चन पे आ रहा हूं, टेंशन मतलब वो अभी बाद का है, तो रेड मत बोल दीजिएगा, रेड मत बोलिएगा, अब बोलिएगा ब्लू, फिर रेड, फिर ग्रीन, ठीक है। चलो एक और क्वेश्चन पूछता हूं, जो प्लांट के अंदर जो पिगमेंट वो किस वेवलेंथ के लाइट को पकड़ते हैं? 400 टू 500, 500 टू 600, 600 टू 700।
अगर अरेंज करने के लिए आया तो तुम बोलना देखो सर हमें ज़्यादा नहीं पता, सेवन कलर को मैंने तीन पार्ट्स में तोड़ा है सर। 400 से 500 हो गया ये ब्लू, 500 से 600 हो गया सर ग्रीन, और 600 से 700 हो गया सर रेड। तो सबसे ज़्यादा 400 से 500 को, उसके बाद 600 से 700 को, और इसको लगभग नेग्लिजिबल पकड़ेगा। तो ये याद रखना है, ठीक है। कोई इश्यू नहीं है, कोई इश्यू नहीं है, ध्यान से समझ में आ गया सभी को, ठीक है। और इसी तरह से देखो अभी थोड़ा सा वेट कर ही लो, क्योंकि तुम्हारा लगभग सारे ग्राफ क्लियर हो गए ना। यहाँ देखो एक और बना देता हूं, एक मिनट में खत्म। इस बार हम लोग रेट ऑफ फोटोसिंथेसिस निकाल रहे हैं, एब्जॉर्प्शन नहीं निकाल रहे हो। मुझे पक्का बताना है फोटोसिंथेसिस का रेट बताओ भाई। तो फोटोसिंथेसिस का रेट ऑक्सीजन के रिलीज से पता चलेगा, O2 के रिलीज से फोटोसिंथेसिस का रेट पता चलता है। इसी को एनसीईआरटी कहता है action spectrum. Action spectrum, action हुआ ना, तुमने लाइट डाला, कितना एक्शन हुआ, कितना फोटोसिंथेसिस हुआ। तो जितना ज्यादा O2 उतना ज्यादा एक्शन एब्जॉर्प्शन स्पेक्ट्रम। तो यहाँ पर ग्राफ एनसीईआरटी में देखो, ऐसा दिखा क्या तुम्हें? एनसीईआरटी में देखो थोड़ा सा, 400 टू 500, 500 टू 600, 600 टू 700, यानी कि ये है ब्लू, ये है ग्रीन और ये है रेड। मैंने यही तो बताया था इंगलमान के एक्सपेरिमेंट में क्या था, यहां पास पिक बढ़ा क्योंकि यहां पास एब्जॉर्प्शन ज्यादा हुआ तो फोटोसिंथेसिस ज्यादा, फिर धड़ल्ले से गिरा। लेकिन कुछ बच्चे को लग सकता है सर एक प्रॉब्लम है सर, एब्जॉर्प्शन में आपने ध्यान से देखो सर, आपने एब्जॉर्प्शन में तो एकदम नेग्लिजिबल बना दिया था सर, यहां देखिए आपने तो एकदम जीरो पे लेते आए थे, लेकिन सर जब फोटोसिंथेसिस करने की बारी आती है तो सर ये फोटोसिंथेसिस कहां से कर रहा है? ये बड़ा इंपॉर्टेंट है, ये थोड़ा कल पढ़ के आइएगा। ये सर ये फोटोसिंथेसिस कैसे कर रहा है सर, आपने एब्जॉर्प्शन तो जीरो पे लेते आया था सर, ये फोटोसिंथेसिस क्यों कर रहा है? इसका आंसर मैंने आज ही दिया है। ये तो समझ में आ रहा है ब्लू में ज्यादा ऑक्सीजन, रेट ऑफ फोटोसिंथेसिस ज्यादा क्योंकि लाइट ज्यादा पकड़ा, रेड में ज्यादा क्योंकि लाइट को ज्यादा पकड़ा, ग्रीन में कम, लेकिन सर नेग्लिजिबल क्यों नहीं? एनीवन, कोई बच्चा बता सकता है? एनसीईआरटी के फिगर को देखो बेटा, नीचे में एकदम टच नहीं कर रहा है, जीरो पे नहीं ले गया, थोड़ा ऊपर तक ही रखा है, क्यों? रीजन बताओ। और जिसने ये रीजन वैलिड बताया तो मुझे लगेगा उसे ये कॉन्सेप्ट हंड्रेड परसेंट आ गया। लास्ट क्वेश्चन और खत्म आज की क्लास। एनीवन, कोई बच्चा बता दे मुझे।
एनीवन थोड़ा सोचो, एनसीईआरटी में जाके देखना, थोड़ा नीचे, एकदम नीचे टच नहीं कर गया है, थोड़ा ऊपर ही रह गया। क्यों सर, क्यों, रीजन बताइए। तो बोलेंगे सर सुनो सर, एकदम सिंपल सा है, जो कैरोटिनॉइड्स था, जो कैरोटिनॉइड्स था वो लाइट पकड़ता तो था, ग्रीन वाला येलो वाला थोड़ा बहुत पकड़ता तो था, और पकड़ करके वो दे देता था किसे, वो किसे हैंड ओवर करता था, क्लोरोफिल ए को। और क्लोरोफिल ए ही तो फोटोसिंथेसिस करेगा, फोटोसिंथेसिस में मेन इलेक्ट्रॉन इजेक्ट कौन करेगा, क्लोरोफिल ए। और क्लोरोफिल ए बोलेगा मैं ग्रीन येलो को तो पकड़ूँगा नहीं, तू मत पकड़ भाई, तेरी बस की बात नहीं है। पकड़ेगा कैरोटिनॉइड्स, पकड़ करके तुम्हें दे देगा। तो वाइड रेंज फोटोसिंथेसिस में वाइड रेंज को बढ़ाने में काम करता है कैरोटिनॉइड्स। ये आपकी एनसीईआरटी के बुक में लिखा है। आया कोई समझ में? मैंने क्या बोला था थोड़ी देर पहले कि जो कैरोटिनॉइड्स होता है वो ग्रीन कलर और थोड़ा बहुत येलोइश कलर को भी पकड़ने में हेल्प करे, और ये लाइट पकड़ करके वो हैंड ओवर करेगा किसे, क्लोरोफिल ए को, जो कि रिएक्शन सेंटर है, जो मेन फोटोसिंथेसिस में पार्टिसिपेट करेगा। तो मेन कौन हो गया, यानी वाइड रेंज, यानी ग्रीन लाइट में भी फोटोसिंथेसिस होता है। और सभी बच्चे रट्टा मार के जाते हैं कि ग्रीन लाइट में फोटोसिंथेसिस नहीं होता, होता है, एब्जॉर्प्शन बहुत कम, लेकिन फोटोसिंथेसिस का रेट ज्यादा, मतलब थोड़ा सा एवब बनेगा। चलो ठीक है, तो मेरे में से यहाँ तक कर लोगे? चलो किसे किसे यहाँ तक क्लियर हो गया है? कौन कौन गायब हुआ भाई? सिमरन को पढ़ने में मन नहीं लगता, वो आती है और फिर सर कल समझ में नहीं आया। चलो ठीक है, तो मेरे में से कर लोगे बाकी बच्चे? चलो ठीक है, तो मेरे में से यहाँ तक के पार्ट सारे ग्राफ तुम्हारे क्लियर हो गए। अगले क्लास में केवल बचा है फैक्टर्स अफेक्टिंग फोटोसिंथेसिस, कि कौन-कौन से फैक्टर फोटोसिंथेसिस को अफेक्ट करेंगे, ये कल का टॉपिक होगा और कल ये चैप्टर यानी कि मंडे को ये चैप्टर फिनिश हो जाएगा। ठीक है, चलो। हाँ अनुभव, तुम्हारा क्वेश्चन, ये तुम्हारा क्वेश्चन कल ही सॉल्व होगा। ये तुम्हारा क्वेश्चन जो है ना वो थर्ड ग्राफ से ही सॉल्व होगा। चलो ठीक है।